यूँ ही नहीं मैं मैं बन जाता हूँ। कुदरत के कोने कोने से खूबियाँ खोज लाता हूँ। गुणवत्ता की गहराइयों का गोताखोर हूँ मैं। यूँ ही नहीं मैं रजनीगंधा बन जाता हूँ।
नमस्कार, मैं हूँ रंजीत कुमार। इस देश में लाखों बच्चों का सपना होता है डॉक्टर इंजीनियर बनने का। कुछ साल पहले तक साइंस से बारहवीं करने वाले बच्चों की सिर्फ दो ही ख्वाहिश होती थी, मैथ्स वाले इंजीनियर बनना चाहते थे और बायोलॉजी वाले डॉक्टर। और आज भी हालात कमोबेश वैसे ही हैं, लेकिन इस बार नीट यानी कि मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम में जो रिजल्ट आए हैं उसे देखकर बच्चे तो बच्चे, एक्सपर्ट भी हैरान हैं। ऐसा रिजल्ट कि आप भी सुनेंगे तो एक बार ये हैरान रह जाएँगे। पहली नजर में तो ऐसा लगता है कि इस बार बच्चों ने कमाल कर दिया है, लेकिन जब रिजल्ट गौर से देखेंगे तो सवाल उठने लगेगा और लगने लगेगा कि यह कमाल तो किसी और का ही। और इस कमाल के फर्जीवाड़े का आज हम खुलासा करने जा रहे हैं operation blackboard में। हम आपको एक एक करके बताएँगे कि कैसे इस बार नीट के रिजल्ट में इतने झोल हैं कि समझने में दिमाग का पुर्जा पुर्जा हिल जाएगा। फिर भी हम आपको एक एक करके बताएँगे कि लाखों बच्चों और उनके पेरेंट्स को क्यों लगता है कि इस बार नीट की परीक्षा में जो रिजल्ट आए हैं उसमें बड़े पैमाने पर फर्जीवाड़ा हुआ। तो करीब करीब 27 लाख बच्चों ने इस बार एग्जाम दिया और जब 4 तारीख को यानी कि 4 जून को इसके रिजल्ट आए तो लोगों की हैरानी का कोई ठिकाना नहीं था। और हैरानी इसलिए क्योंकि इस बार का रिजल्ट पहले के सारे रिजल्ट के मुकाबले एकदम अलग था, और अलग इस तरीके से था कि आपको हजम न हो। जिन बच्चों ने सोचा था कि उनकी रैंक हजार के नीचे होगी, हजार के ऊपर होगी, या यूँ कहें कि एक से एक हजार के बीच में होगी, उन बच्चों की रैंक सत्रह हजार, अठारह हजार हो गई। और कैसे कैसे फर्जीवाड़े हुए हैं, अगर हम आपको एक एक सबूत के जरिए दिखाएँगे तो आपको अंदाजा लग जाएगा कि इस बार nta ने नीट के एग्जाम में कितना बड़ा झोल किया है। हम एक एक करके आज इसका खुलासा करने वाले हैं और सबसे पहले जो हम चीज आपको दिखाने वाले हैं जरा उसको गौर से देखिएगा और समझिएगा। इस बार जो 4 जून के नतीजे आए, जब सारे देश की निगाह कहीं किसी और नतीजे पर टिकी हुई थी, लोगों को लग रहा था कि इस देश में किसकी प्रधान, किसकी सरकार बनेगी, कौन प्रधानमंत्री बनेगा, उसी दिन नीट के भी एग्जाम के रिजल्ट आ गए। 27 लाख बच्चों के भविष्य का फैसला हो गया उस दिन। और फैसला क्या हुआ और जो उसमें जो जिस तरह के आंकड़े आए, जरा उसको भी देखिए। इस बार जो रिजल्ट आए उसमें से 720 में से 720 लाने वाले बच्चों की संख्या 67 थी, यानी कि 67 बच्चों ने 720 में से 720, इसको परफेक्ट स्कोर कहते हैं आप, वो परफेक्ट स्कोर लाया। आप सोचेंगे कि इसमें कौन सी बड़ी बात है, तो बच्चों की बच, बहुत शानदार इस बार के बच्चे जो है उन्होंने बहुत कमाल किया होगा, या हो सकता है कि एग्जाम के पेपर बहुत हल्के हुए होंगे। आपके मन में इस तरह के सवाल होंगे। लेकिन आपको जब हम ये बताएंगे कि आप पिछले पांच साल का का रिजल्ट उठाकर देखिए और उससे जब इस रिजल्ट की आप तुलना करेंगे तब आपको समझ में आ जाएगा कि इस रिजल्ट में कितना बड़ा झोल है। आप में से बहुत सारे लोग जो अखबार पढ़ते होंगे, आपने देखा होगा आज अखबार में बहुत सारे इंस्टीट्यूट, कोचिंग इंस्टीट्यूट ने दो दो पन्ने का ऐड दिया है और उसमें ऐसे बच्चों की पूरी लिस्ट निकाली है कि उनके संस्थान से कैसे इतने बच्चों ने, किसी ने कहा कि 10 बच्चों ने, किसी ने कहा 15 बच्चों ने 720 में से 720 नंबर ले आए। कैसे भाई, जबकि पिछले पांच साल के आंकड़े कहते हैं कि ऐसा करने वाले लड़के बिरले होते हैं, लाखों में एक, लाखों में, मैं तो कहता हूं कि 25 लाख में एक। कैसे, जरा देखिए 2018 से लेकर और 2022 तक के आंकड़ों को देखिए आप। 2022 में एक बच्चा जिसने टॉप किया उसका उस, उसने 720 में से कितने नंबर लाया आपको पता है? छह सौ इक्यानवे। मात्र छह सौ इक्यानवे नंबर लाकर बच्चा जो लड़का था वो टॉप कर गया। एक, एक ही, एक ही, एक ही टॉपर था 2018 में। 2019 में क्या हुआ? 2019 में एक टॉपर था और उसके अंक कितने थे? 701। 720 में से 701 नंबर जो ले आया वो टॉप कर गया एग्जाम। पूरे नीट की परीक्षा में ऑल इंडिया रैंक कितनी थी? एक। और उसका नंबर कितना था, उसको मार्क्स कितने मिले? 701। 2020 में क्या हुआ? 2020 में 720 लाने वाला सिर्फ एक बच्चा था। 25 लाख बच्चे एग्जाम देते हैं, जेहन में इस बात को याद रखिएगा, 25 लाख बच्चों में सिर्फ एक बच्चा 720 परफेक्ट स्कोर ला सका। 2021 में क्या हुआ? 2021 में 720 लाने वाला भी सिर्फ एक बच्चा था, सिर्फ एक बच्चा। और 2022 में, 2022 में एक भी किसी बच्चे को 720 नहीं आया। जिस लड़के ने 715 नंबर लाया, 715 मार्क्स लाया, वो टॉप कर गया। और 715 लाने वाले चार बच्चे थे, चार बच्चे 715 लेकर आए, लेकिन सात सौ, सात सौ, 720 एक भी नहीं लाया। अब आप सोचिए जरा कि पिछले पांच सालों में 720 में से 720 लाने वाले सिर्फ दो बच्चे हैं, और इस साल के जो रिजल्ट आए हैं उसमें सड़सठ बच्चों ने 720 नंबर हासिल किया है। क्या यह एक कोई सामान्य बात लगती है आपको? कोई आपको नॉर्मल बात लगती है?
यही बात है जो लोगों को गले नहीं उतर रही। और ऐसी एक बात नहीं है, ऐसी अभी दसियों बातें मैं आपको एक एक करके बताऊंगा और इसमें क्या झोल है यह भी समझाऊंगा। हमारे साथ आज कुछ खास मेहमान भी हैं, हमारे साथ डॉक्टर संजय गर्ग हैं और कुछ ऐसे विद्यार्थी, कुछ ऐसे कुछ ऐसे छात्र भी हैं। मैं ये मार्क्स और रैंकिंग वाला झोल भी बताऊंगा, अभी रुकिए जरा सा, दो मिनट पहले मैं जरा एक बार अपने जो मेहमान हैं हमारे साथ स्टूडियो में उनसे जरा उनका परिचय करा दें। हमारे साथ कुछ बच्चे भी हैं जिन्होंने इस बार नीट के परीक्षाएं दी है और उनको उनकी भी रैंकिंग आई है। उनमें से बहुत सारे बच्चे पास भी हुए हैं, एक तरीके से उनको ठीक ठाक कॉलेज भी मिला है, लेकिन उसके बावजूद भी उन बच्चों को ये रिजल्ट हजम नहीं हो रहा, उनको समझ में नहीं आ रहा कि ये कैसे हुआ है। डॉक्टर संजय गर्ग, ये ये सड़सठ बच्चे भाई पिछले पांच सालों में, पांच साल के रिजल्ट देखें तो सिर्फ दो बच्चों को 720 मिला और इस बार 720 लाने वाले सड़सठ बच्चे, आप भी डॉक्टर हैं, कैसे हुआ होगा ये?
ये अजूबा है। मुझे लगता है कि या तो nta ने बच्चों के दिमाग में चिप फिट करी है या बाहर से किसी ने उन बच्चों के हाथ में या कलम में चिप फिट करी है।
हाँ।
इसके अलावा ये बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड है। इतना कंपटीशन जिसमें एक पॉइंट वन परसेंट बच्चा सेलेक्ट होता है, उसमें 720 आउट ऑफ 720 67 लोगों के हैं। ये बहुत बड़ा कोई ना कोई झोल है, क्योंकि आपको मैं बताऊं कि ये बात 4 या 5 मई को भी पता थी कि पेपर के साथ कुछ ना कुछ गड़बड़ हुई है, जब पटना में लोग पकड़े गए और ये पता लगा कि पेपर लीक हुआ है। आज के इस युग में जब आप किसी भी गैजेट को, आज से 25 साल पहले आप ट्रेन से भेजते थे, प्लेन से भेजते थे, आजकल किसी भी गैजेट को आप 36 सेकंड में कहीं भी भेज सकते हो।
हम्म। हम्म।
तो आप क्या ये मान सकते हैं कि जहां बिहार में लोग अरेस्ट होते हैं, उनका एक रिटर्न, उनका कन्फेशन है कि हाँ भी हमें पैसे लिए गए, हमसे 30 से 50 लाख रुपया लिया गया और हमें एक कमरे में ले जाके क्वेश्चन सोल्व कराए गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपको लगता है कि वो
ये मैं इस वाले इस वाली बात पे मैं आऊंगा कि कैसे इस परीक्षा के एग्जाम, इस इस परीक्षा के जो पेपर्स हैं वो कैसे लीक हुए और उसकी एफआईआर में क्या कहा है, जिन लोगों की गिरफ्तारी हुई है उन्होंने अपने बयान में क्या कहा है वो भी सब दर्ज है।
जी।
और उसके बावजूद भी ये परीक्षा हुई तो हुई ही, परीक्षा के रिजल्ट भी आए, supreme court और तमाम ऑब्जेक्शन के बावजूद भी कैसे परीक्षा के रिजल्ट आए और उसमें भी क्या गड़बड़ झाला है। एक नहीं, ऐसे ऐसी पचासों चीजें हैं, मैं एक एक करके बताऊंगा, लेकिन मैं जरा चलूंगा। कुछ ऐसे बच्चे हैं हमारे साथ जिन्होंने नीट की परीक्षा इस बार दी थी। हमारे साथ चिराग गर्ग हैं। चिराग भाई, आपकी आपने पहली बार परीक्षा दी?
जी।
अच्छा, तो आपने बहुत सारे मॉक पेपर भी हल किए होंगे, ऐसे मॉक टेस्ट भी उन्होंने आपने सॉल्व किए होंगे। तो उसको देखने के बाद या पिछले साल की के क्वेश्चन पेपर्स भी आपने देखे होंगे जो पिछली परीक्षाओं में उन्नीस दो हज़ार अठारह से लेकर 2022 तक के जो क्वेश्चन पेपर आए होंगे वो भी आपने हल किया होगा।
जी।
तो उसको देखने के बाद और ये परीक्षा देने के बाद क्या आप एक आपको लगता है कि बहुत हल्की इस बार हल्के सवाल आए थे कि इतने सारे बच्चों को 720 में से 720 आ गए?
पेपर मैं कहूँगा हल्का तो नहीं था, थोड़ा लेंदी ज़रूर बनाया था इन लोगों ने।
हाँ, और लेंदी ही था, लेंदी था उसके बावजूद भी आया है।
हम्म
हाँ बताइए।
हम्म पेपर लेंदी लेंदी बहुत ज़्यादा था, मुश्किल नहीं था, पर हर बच्चा 720 नहीं ला सकता।
हाँ हम्म
ह्यूमन एरर नाम की कोई चीज़ भी होती है और 720 लाना एक अपने में बहुत बड़ी बात होती है, पर इतने सारे बच्चे नहीं ला सकते।
हाँ हाँ। आपको आपकी आपको कितने मार्क्स आए?
Six seventy two,
672। और क्या रैंक है आपकी?
twelve thousand eight hundred,
12,800। अच्छा, आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे थे आप?
twenty eight hundred या थ्री थाउजेंड के आसपास।
अगर जैसे पिछले कुछ सालों का जो ट्रेंड था जिस तरह के, उसको अगर अगर उसको ध्यान में रखें तो आपको दो, दो से तीन हजार के बीच में आपकी रैंकिंग होनी चाहिए थी, लेकिन इस बार आपकी रैंकिंग कितनी है?
जी। बारह हज़ार आठ सौ।
बारह हजार आठ सौ। तो चिराग गर्ग ये अकेले ऐसे बच्चे नहीं हैं, ऐसे विद्यार्थी नहीं हैं जिनके साथ इस तरह का डिसअपॉइंटमेंट हुआ है, जो कि निराश हैं इस तरह के रिजल्ट से। ऐसे सैकड़ों नहीं, ऐसे हजारों बच्चे हैं जिन्होंने सोचा था कि अगर उनके इतने मार्क्स आ जाएंगे तो उनकी ये रैंकिंग होगी, उनको इस तरह का कॉलेज मिलेगा। लेकिन जब रिजल्ट आए और उन्होंने अपनी रैंकिंग चेक की तो हैरान रह गए। उनको लगा कि ये क्या हो गया, क्योंकि पिछले पांच सालों में जिस तरह के रिजल्ट आते रहे हैं उससे रिजल्ट बिल्कुल अलग था और कई मा, कई मायनों में अलग था। और इतने इतने गड़बड़ झाले हैं इसमें कि मैं एक एक करके आपको दिखाऊंगा तो आपको समझ में आएगा कि nta ने, जिसको बोलते हैं national testing agency, ये वो एजेंसी है जो नीट की परीक्षा कंडक्ट करती है और जिसके ऊपर ये जिम्मेदारी है इस परीक्षा को कंडक्ट करने की। उसने कैसे इस परीक्षा के रिजल्ट में, इस परीक्षा के पूरे कंडक्ट करने के तरी, तौर तरीके में कैसे झोल किया है, कैसे गड़बड़ी की है, ये हम आपको आज दिखा रहे हैं operation blackboard में। एक और चीज, अगर मान लिया कि आपको नंबर आए छह सौ सेवेंटी टू, छह सौ बहत्तर, है ना, और आप कह रहे हैं कि अगर आपको क्या उम्मीद थी कि मतलब दो से ढाई हजार के बीच में आपकी रैंकिंग होती, ऐसे बहुत सारे और बच्चे होंगे आपके साथ जिनको कि उम्मीद होगी कि रैंकिंग उनकी ठीक होगी और उनकी रैंकिंग बहुत पीछे चली गई।
सिक्स सेवेंटी टू। जी। जी।
जरा आप लोगों से भी जरा एक एक करके जरा हम बात करना चाहेंगे। हाँ, क्या नाम है आपका?
जी मेरा नाम सार्थक है।
आप, आपकी रैंक क्या है सार्थक?
मेरी रैंक है sixteen thousand sixty five
और आपको आ, अंक कितने मिले, कितने मार्क्स मिले?
six sixty seven.
Six sixty seven.
जहाँ मैं एक्सपेक्ट कर रहा था थर्टी टू हंड्रेड से थर्टी फोर हंड्रेड के बीच की रैंक एडजस्टिंग इन्फ्लेशन रैंक इन्फ्लेशन जो होता है कि हर साल आपके कुछ रैंक बढ़ जाती है सेम मार्क्स पे, उसको ध्यान में रखते हुए भी मैं थर्टी फोर हंड्रेड के करीब एक्सपेक्ट कर रहा था, बट मेरी रैंक आ गई सिक्सटीन थाउजेंड सिक्सटी फाइव.
हाँ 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 हम्म अच्छा, तो आपको एग्जाम का पेपर कैसा, हल्का लगा कि बहुत भारी लगा, क्या था, कैसा लगा?
एग्ज़ाम का लेवल आप कह सकते हैं कि एक तरीके से जैसा पिछले सालों में था वैसा ही था, पर थोड़ा लेंदी था।
हाँ। हाँ।
और फिजिक्स मैं कहूँगा थोड़ा सा ज़्यादा टफ रखा गया था, जैसे हर साल एक सब्जेक्ट को कम से कम रखा जाता है।
हाँ। अब आप सोचिए कि जो जिन स्टूडेंट्स ने एग्जाम दिए हैं, जिन्होंने नीट की परीक्षा क्वालिफाई एक तरीके से की, वो कह रहे हैं कि पिछले साल के मुकाबले इस बार पेपर और लेंदी था, फिजिक्स का पेपर और कुछ हद तक टफ ही कहा जाएगा, और उसके बावजूद भी पिछले साल जहां एक भी आद, एक भी बच्चा 720 नहीं ला पाया, इस बार सड़सठ बच्चों ने परफेक्ट 720 में से 720 ले आए। बहुत भाई ये ऐसी चीज है जो कि एक बार ये हजम नहीं होती, एक बार ये आप डाइजेस्ट नहीं कर सकते। एक और चीज अब दिखाते हैं आपको, अगली चीज जरा आगे बढ़िए और दिखाइए कि रैंकिंग का झोल क्या है। जरा रैंकिंग का झोल आपको हम दिखाते हैं, आइए। सो अब आप देखिए कि जरा दिखाइए कि दो अलग-अलग बच्चों ने, अच्छा ये उससे अभी हम आएंगे, आपको रैंकिंग में भी क्या गड़बड़ी की गई है वो भी दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले एक और चीज देखिए, ये भी बहुत इंटरेस्टिंग है। 720 हम कह रहे हैं कि परफेक्ट स्कोर है। कैसे परफेक्ट स्कोर है? 200 सवाल होते हैं नीट के, के एग्जाम में, उन 200 सवालों में से 180 के आपको जवाब देने होते हैं। 180, 200 में से सिर्फ 180 के जवाब देने होते हैं आपको। 180 एक क्वेश्चन पर मार्क्स हैं 4, यानी कि अगर आप सभी 180 सवालों के सही सही जवाब दे देंगे तो आपको कितने नंबर मिलेंगे? 180 गुना 4 यानी कि 720। सो जिन लोगों ने 720 नंबर स्कोर किया है उन सभी लो-, उन सभी बच्चों ने सभी 180 सवाल सही किए होंगे, सही जवाब दिया होगा, जो कि बिल्कुल नॉर्मल बात नहीं है। चलिए मैं आपको बताता हूं कि ये तो 720 वाली बात हो गई। बहुत सारे बच्चों को 719 और 718 भी आए हैं, 719 और 718, जो कि टेक्निकली पॉसिबल नहीं है, टेक्निकली पॉसिबल नहीं है। टेक्निकली पॉसिबल क्यों नहीं है वो पहले मैं आपको समझाता हूं और उसके बाद आप समझ पाएंगे कि कैसे इस बार की परीक्षा में जो रिजल्ट निकाले गए हैं वो उसमें इतनी गड़बड़ियां हैं, इतने झोल हैं साहब कि आपको लगेगा कि भाई ऐसी परीक्षा कराने से बेहतर है तो ऐसे ही रिजल्ट निकाल दिया करो। अगर, अगर nta का, nta जैसी एजेंसी अगर इस तरीके से परीक्षा करती है तो इससे अच्छा है कि छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ करने से बेहतर है कि उनको ऐसे ही लॉटरी निकाल करके एग्जाम दे, उनको, उनको उनके, अ, रिजल्ट बांट दो। दिख बताता हूं आपको। तो 719 और 718 कैसे आए? जरा दो, हमारे पास दो इस तरह के, अ, कैंडिडेट हैं जिनको कि 718 और 719 नंबर आए हैं। मैं आपको दिखाता हूं।
ये 719 और 718 ये दो हैं। मैं इनकी इनकी आइडेंटिटी इसलिए डिस्क्लोज नहीं कर रहा हूं क्योंकि इसके पीछे कोई और वजह हो सकती है जो हो सकता है अभी हमें नहीं पता हो। और मैं इन बच्चों से इन बच्चों से इन बच्चों से हमारा कोई वैर नहीं है और इन बच्चों के ऊपर कोई आरोप नहीं है। आरोप है nta के ऊपर, वो एजेंसी जो कि ये परीक्षा कंडक्ट करती है। मैं आपको आपको बता रहा था कि ये टेक्निकली पॉसिबल नहीं है। कैसे नहीं पॉसिबल है मैं बताता हूं आपको। अगर आप 700, अगर आप 180 सवालों के सही सही जवाब देते हैं तो आपको मिलेंगे 720। अगर आपने एक सवाल कम किया, यानी कि यानी कि आप यूं मान लीजिए कि आपने 180 की बजाय एक सौ उनासी सवालों के जवाब दिए, तो आपको उस हिसाब से कितने नंबर मिलेंगे? 716। चार नंबर कम मिलेंगे, 716। अब अगर मान लिया कि आपने 100, आपने 180 के 180 अटेम्प्ट किया, मतलब 180 में से 180 के जवाब दिए, लेकिन एक जवाब गलत हो गया, तो क्या होगा? 716, चूंकि एक जवाब गलत हो गया तो 716 हो गया। और चूंकि इसमें निगेटिव मार्किंग का भी प्रावधान है, यानी कि हर गलत जवाब पर आपके एक नंबर काट लिए जाएंगे, तो क्या हो जाएगा? तो 715, 715 है ना। देखिए, तो यानी कि हर हर सवाल जब चार नंबर का है और निगेटिव मार्किंग एक नंबर का है, तो अगर 720 में से, यानी कि 180 में से एक सवाल गलत हो गया तो आपको उसमें क्या होगा? एक 716 मिलेंगे, एक तो चार नंबर कट गया जो गलत हुआ उसका, और एक निगेटिव मार्किंग होगी, एक नंबर और कम हो जाएगा, तो आपको मिलेगा 715। ठीक है, तो यानी कि आप देखिए 700 मतलब 720 और 700, 715 के बीच में तीन ही पॉसिबिलिटी बनती है। या तो आपको पूरे परफेक्ट स्कोर मिले 720, नहीं तो अगर एक सवाल आपका गलत हो गया तो 715 निगेटिव मार्किंग के साथ, या आपने एक सौ उनासी ही सवाल के जवाब दिए, आपने 180 का नहीं दिया तो आपको, और सबके सब सही हैं, तो आपको मिले 716, यानी कि 715, 716 और 720, इसके बीच कोई नंबर नहीं मिल सकता, कोई दूसरी संभावना नहीं है कि आपको इसके बीच के बीच का कोई कोई नंबर मिल जाए। लेकिन हमारे पास ये दो रिजल्ट हैं, ये दो दो मार्कशीट हैं, जिसमें कि एक में एक लड़के को 718 और एक लड़के को 719 नंबर मिले। कैसे? यह ऐसा सवाल है जिसका कि जिसका कि कोई जवाब नहीं है, और इसका जो जवाब दिया जा रहा है वो कैसे एक थोथी दलील है, वो भी हम आपको बताएंगे, उसका भी पर्दाफाश करेंगे। संजय गर्ग, जो ये 719 और 718 जो नंबर दिए गए हैं, ये सवाल जब nta, जब सवाल ये उछलने लगा तो nta ने इसका जवाब दिया और एक ट्वीट किया और उसने कहा कि ग्रेस मार्किंग की है हमने, बहुत सारे बच्चों के जिनके की पेपर लेट हो गए किसी वजह से, हमने उनको ग्रेस मार्क्स दिए हैं।
मतलब ग्रेस मार्क आप समझते हैं? ग्रेस मार्क ऐसा होता है कि आप किसी वजह से एग्जाम में अपनी गलती से नहीं, जो परीक्षा दे रहा है उसकी गलती से नहीं, जो परीक्षा ले रहा है उसकी गलती से अगर आप किसी वजह से देर हो जाते हैं, यानी कि मान लिया कि पर्चा ही आपको देर से मिला या पर्चा में कोई गड़बड़ी है, तो जो परीक्षा लेने वाली जो समिति है या जो कॉलेज है या जो यूनिवर्सिटी है वो तय करता है कि नहीं भाई इसमें बच्चों की गलती नहीं है तो इनको कुछ एक्स्ट्रा मार्क्स दे दो ताकि उसकी भरपाई हो जाए। उसको बोलते हैं ग्रेस मार्किंग। तो ग्रेस मार्क देने का फैसला किया। भाई कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ग्रेस मार्किंग, पहली बात तो यह समझ में नहीं आती, और दूसरी बात कि इस ग्रेस मार्किंग के को लेकर जो सफाई दी गई और उसमें supreme court के एक जजमेंट का हवाला दिया गया, वो कैसे बोगस है ये संजय गर्ग बताएंगे। संजय जी।
देखिए, जब ये हल्ला मचा तो ये सब ट्वीट होने लगे, तो nta का रात को, nta वैसे जवाब नहीं देती है पंद्रह दिन तक किसी चीज़ का। अगर nta से कभी पूछा गया कि सिलेबस क्या है तो उसका पंद्रह दिन में जवाब आया। हल्ला मचते ही रात को एक बजे एक ट्वीट आता है कि सम डिसीजन इन 2018 जिसके अंदर क्लैट का एक एग्जाम था, जो जुडिशरी का एग्जाम होता है, उसके अंदर जो है वो कुछ कंप्यूटर, समझिए वो ऑनलाइन एग्जाम था।
हम्म। हम्म।
ऑनलाइन एग्जाम के अंदर आपके कंप्यूटर के इश्यूज हैं, लाइट के इशू हैं, कनेक्शन के इश्यूज हैं, और कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम में आपके पास फिक्स टाइम होता है कि आप तीन घंटे के अंदर वो स्क्रीन गायब हो जाती है। सो आपने एक डिसीजन, क्लैट का जो डिसीजन था जिसमें कुछ नंबर अवॉर्ड किए गए, वो ब्लाइंडली इस इन इन इस ग्रुप के ऊपर लगा दिया गया।
हम्म। हम्म।
और जि, जिसके अंदर एक, अगर आपने दस मिनट पेपर लेट दिया है, आप उसका दस मिनट का टाइम एक्सटेंड करिए।
हाँ। अच्छा।
हाउ यू कैन से कि आप दस नंबर व्हाटएवर, उन्होंने पांच नंबर दिए हैं, पच्चीस नंबर दिए हैं, एक क्वेश्चन के ऊपर, एक नंबर के ऊपर जहां दो हजार बच्चे हैं, अगर आपने किसी को बीस नंबर भी दे दिए हैं तो चालीस हजार बच्चे आ गए हैं।
हाँ। हाँ। सही बात है। हाँ, और उन चालीस हजार बच्चों की कोई गलती नहीं है। अगर आपने किसी वजह से देरी की तो गलती तो पहली बात तो जो एजेंसी है, nta है, उसकी है, और उसकी गलती का खामियाजा कौन भुगत रहा है?
जी।
उसकी गलती का खामियाजा ऐसे बच्चे, होनहार बच्चे भुगत रहे हैं जिनके, जिन्होंने बहुत मेहनत से परीक्षा दी और जिन्होंने उम्मीद किया कि उनकी रैंकिंग बहुत अच्छी होगी, उन्होंने उस हिसाब से मार्क्स भी लाया, लेकिन उनकी रैंकिंग इतनी पिछड़ गई कि उनको खुद हैरानी हो रही है। उनको लग रहा है कि भाई ये तो हमारे साथ नाइंसाफी हो गई, क्योंकि अगर किसी वजह से देरी हुई परीक्षा में तो उसके बद-, अगर उसके एवज में आपने ग्रेस मार्किंग दी है तो उसकी अगर इस वजह से किसी की रैंकिंग पिछड़ जा रही है, उन बच्चों का क्या, क्या, क्या दोष है भाई उस? और इसकी जवाबदेही किसकी, किसकी होगी? हमारे साथ एस डी सिंह हैं क्या? जरा अगर हैं तो उनको जोड़िए लाइन पे। वो supreme court के एडवोकेट हैं और वो इस हो सकता है कि इस विषय पे ज्यादा बे-, बेहतर तरीके से हमें बता सकें। एस डी सिंह भाई, अगर supreme court का जो जिस जजमेंट के ब-, का हवाला दिया जा रहा है, nta जो दे रहा है, उसमें क्या झोल दिख रहा है?
यस, देखिए, पहली बात तो यह है कि आप कोई भी रूल्स बनाते हैं तो उस रूल्स को आप पहले डिस्क्लोज करते हैं। आप जब प्रोस्पेक्टस इशू करते हैं या कोई काम इस तरीके से आप करना चाहते हैं कि ग्रेस मार्क देंगे या ग्रेस मार्क नहीं देंगे, उसके पहले आपको रूल्स बनाना पड़ेगा कि किस तरीके का रूल्स बना करके आप उसको सबको बताएँगे कि अगर ऐसी स्थिति उत्पन्न होती है तो ऐसी स्थिति में आपको इतना ग्रेस मार्क दिया जाएगा।
हाँ। हम्म। हम्म।
It will be known to everybody.
hmm. हम्म।
हमारे जो बच्चे होंगे, चाहे किसी की भी किसी सेंटर में वो उनका एग्जाम होता होगा होगा।
हाँ।
दूसरी चीज, ग्रेस और कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में और दिशा पंचाल वाला जो जजमेंट है टोटली इनअप्लीकेबल है।
हम्म। अच्छा।
इसमें इस तरीके से कोई डायरेक्शंस नहीं दिया गया कि आप ऐसा ही करेंगे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। उस समय
ठीक है। हाँ।
उस उस समय जो स्थिति आई कि भाई ऑनलाइन परीक्षा हो रहे थे और कुछ उसमें दिक्कत आ गई, उस दिक्कत को रिजॉल्व करने के लिए किसी को तकलीफ न हो, और ऐसे क्लैट के एग्जाम में जहां पर एडमिशन की बात है,
हाँ। हाँ। हम्म।
तो ऐसी ऐसी स्थिति में ऐसी स्थिति में यहाँ पर इतने कॉम्पिटिटिव और नीट इसके जो इन्होंने किया है ये बिल्कुल इनअप्लीकेबल है और ये इसको इसको आप ये जस्टिफाई नहीं कर सकते किसी कीमत से, और जस्टिफाई हो नहीं सकता क्योंकि इसका रिपरकेशन बहुत बड़ा है।
हाँ। हाँ।
और उसके देखिए, और ग्रेस मार्क कितना देंगे आपको ये निश्चित करना चाहिए कि क्या क्राइटेरिया होगा, किस तरीके।
हम्म। बिल्कुल। सो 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 जो जो एसडी सिंह कह रहे हैं उसको मैं थोड़ी आसान भाषा में आपको समझा दे रहा हूं। ये जो आप देख रहे हैं मेरे हाथ में, इस समय जो मेरे हाथ में है, ये है Disha Panchal versus Union of India. ये एक मुकदमा था जिस मुकदमे में जो फैसला हुआ उसकी मिसाल देते हुए, उसका हवाला देते हुए nta ने कहा कि भाई ग्रेस मार्किंग हम दे सकते हैं। भाई ग्रेस मार्किंग आप दे सकते हैं, लेकिन आपने जिस मुकदमे का हवाला दिया है उस मुकदमे, जैसा एसडी सिंह बता रहे हैं, उसका और इस एग्जाम का कोई मेल नहीं है। पहली बात तो ये कि वो जिस जिस मुकदमे का जिक्र है, जिस मुकदमे का फैसला है, वो ऑनलाइन एग्जाम था और ऑनलाइन एग्जाम में कई वजहों से देरी हो सकती है, उसका जिक्र है इस मुकदमे में। वो कह रहे हैं कि भाई फ्रीक्वेंट लॉगिन फेलियर, आप लॉगिन करने की कोशिश कर रहे हैं, लॉगिन नहीं हो रहा है कंप्यूटर पे, मशीन किसी वजह से खराब हो गई, क्वेश्चन जो आया वो विजुअल नहीं है आपको, आपने जो है वो वहां पर किसी तरह से आ, आ, कोई मशीन फेलियर हो गई जिसकी वजह से आप एग्जाम कंप्यूटर पहले बंद हो गया या लेट से ऑन हुआ, किसी वजह से अगर आप ऑनलाइन एग्जाम, चूंकि ऑनलाइन एग्जाम एक नियत समय पे शुरू होता है और नियत समय पे बंद हो जाता है, आप आगे भरना भी चाहें, अगर तीन बज के बीस मिनट पर वो एग्जाम का टाइम खत्म होता है, कंप्यूटर अपने आप तीन बज के बीस मिनट पे आपका क्वेश्चन पेपर बंद हो जाएगा, आप लिख ही नहीं पाएंगे। तो ऐसी स्थिति में ग्रेस मार्किंग दी जा सकती है। लेकिन ये तो फिजिकल एग्जाम था भाई, बच्चे जाकर के परीक्षा सेंटर्स पे, परीक्षा केंद्रों पर जाकर के उन्होंने परीक्षाएं लिखी है। अगर वहां पर किसी वजह से पांच मिनट दस मिनट की देरी हो गई तो भैया पांच दस मिनट ज्यादा एग्जाम उन, उनको उनका टाइम बढ़ा दीजिए आप।
और ऐसा टाइम बढ़ाया गया सवाई माधोपुर में। मैं आपको एक उदाहरण के तौर पे बताता हूं, क्या मैं गलत कह रहा हूं संजय गर्ग? सवाई माधोपुर में जो एग्जाम का टाइम क्या होता, क्या एग्जाम का टाइम था भाई लोग बताइए, क्या टाइम था? दो बजे से पांच बजे, दोपहर दो बजे से पांच बजे के बीच परीक्षा का समय था। लेकिन सवाई माधोपुर में परीक्षा हुई शाम छह बजे से लेकर नौ बजे के बीच में। क्यों? इसलिए क्योंकि वहां लोकल किसी टेक्निकल वजह से देरी हो रही थी। तो भाई जब आप परीक्षा का समय बदल सकते हैं तो किसी सेंटर पर पांच मिनट दस मिनट की देरी हो गई तो आप एक्स्ट्रा टाइम क्यों नहीं दे सकते हैं? और एक्स्ट्रा टाइम देने की बजाय आप उस एग्जाम, उस सेंटर पर बैठे सारे बच्चों को अगर दस बीस नंबर एक्स्ट्रा दे देंगे, गेस ग्रेस मार्क दे देंगे, तो ये जो हजारों बच्चे एक एक मार्क्स पे दो दो हजार पांच पांच हजार बच्चे होते हैं रैंकिंग में, वहां उन पांच पांच ऐसे पचासों हजार बच्चों के भविष्य के साथ आप खिलवाड़ कर रहे हैं। ये कहां, ये कहां का इंसाफ? ये सवाल है। हमारे साथ बहुत सारे बच्चे जुड़े हुए हैं इस परीक्षा में भाग लेने वाले। हमारे साथ जो हमारे संवाददाता हैं मकरंद काले भोपाल से, भंवर पुष्पेंद्र जयपुर से, विनोद मिश्रा लखनऊ से, अनुज मिश्रा दिल्ली से, गौरव श्रीवास्तव दिल्ली से, और इनके साथ बहुत सारे बच्चे भी हैं जिन्होंने इस साल नीट की परीक्षा दी है। हम चलेंगे सीधे विनोद के पास। विनोद, आपके साथ जो बच्चे हैं वो इस रिजल्ट को कैसे देख रहे हैं और इस रिजल्ट में जो गड़बड़ियां हैं उन पर उन, उन पर उनकी क्या प्रतिक्रिया, जरा जल्दी जल्दी सुनवाइए हम।
देखिए बिल्कुल तो हमारे साथ बच्चे हैं, इनसे जब बात करके थोड़ा समझ लेते हैं। आप लोगों ने नीट का एग्जाम किसने दिया? आपने दिया था?
जी दिया था, इन्होंने भी दिया था।
आ, आपने भी दिया था? क्या नाम आपका?
जी जी जी। मोहम्मद फैज़।
कैसा था अभी जो नीट को लेकर जो सवाल उठ रहे हैं, आपको लग रहा है वो सवाल जायज है, इस सवाल उठना चाहिए था?
यस सर, बिल्कुल जायज़ है, बिल्कुल जायज़ है।
क्या लगा आपको, क्या गलत है इसमें? अब क्या इतने बड़ी संख्या में इतने बच्चे ऑल इंडिया टॉपर हो सकते हैं?
सर पहली बात इतना ज़्यादा जाना ही नहीं चाहिए सर, कट ऑफ बहुत ज़्यादा इस बार गया कट ऑफ। और यहाँ तक कि जो सर एम्स वालों को भी लड़ना पड़ रहा है एम्स के लिए, मतलब इतने अस्सी अस्सी रैंक आ रही है, एक एक सेंटर से ग्यारह ग्यारह बारह बारह बच्चे निकल रहे हैं और इतने ज़्यादा ऐसा हो ही नहीं सकता।
अगर नीट जैसे एग्जाम को लेकर सवाल उठ रहे हैं तो आप लोग तैयारी करते हो या एग्जाम देते हो, आपके मन में क्या सवाल उठता है?
सर सवाल तो यही उठता है कि जैसे 650 पे भी इस बार बच्चों को कॉलेज नहीं मिल रहा है और 650 लाने के लिए हम इतनी मेहनत करेंगे। जैसे मेरा इस बार दूसरा अटेम्प्ट दूंगा, तैयारी करके दूंगा, और जब ये रिजल्ट आया तो इसने इतना डिमोटिवेट कर दिया कि अगले साल क्या होगा। ये रिजल्ट अगले साल को भी दर्शाता है ना कि अगले साल कैसी कट ऑफ आएगी। जब 720 लाके भी एम्स दिल्ली नहीं मिल रहा है तो हम लोग जीएमसी के बारे में
और इतनी बड़ी संख्या में बच्चे टॉप कर जा रहे हैं, सिक्सटी सेवन बच्चे टॉप करते हैं, तो ये सवाल उठता है कि भाई कैसे हो सकता है ये? क्या आपके जहन में है ये सवाल? आपने
नहीं सर, इतने बच्चे तो एक साथ नहीं कर सकते। एक एक सेंटर से ग्यारह बच्चे बारह बच्चे कर रहे हैं top. Seven twenty out of seven twenty कैसे हो रहा? आओ seven eight ninety number seven eighty number ये कैसे आ रहा है? कैसी कैलकुलेशन है?
पेपर क्या बहुत इजी था? क्या पेपर इजी था? आपने दिया?
इतना इजी नहीं था लेवल कि 720 आउट ऑफ 720 80 बच्चे, 79 बच्चे, इतने बच्चे नहीं ला सकते।
हाँ, तो पेपर टफ था इस बार, हार्ड था,
इतना नहीं सर, हार्ड नहीं कह सकते हैं उसको, मॉडरेट कह सकते हैं।
ठीक है,
मॉडरेट था पेपर इस बार का चौबीस
मॉडरेट पेपर था। तो क्या ऐसा था कि हम सेवन ट्वेंटी के कर सकते हैं स्कोर?
हाँ कर सकते, लेकिन इस बार जितना हुआ कि इतने बच्चे एक साथ कर दिए हैं वैसा तो नहीं होना पॉसिबल नहीं।
ये पॉसिबल नहीं है। तो नंबर जो बच्चों के एक साथ इतने बड़ी संख्या में बच्चों का जो ऑल इंडिया टॉपर्स हैं सेवन ट्वेंटी पार है, उसको लेकर जरूर इन बच्चों के जहन में सवाल उठ रहा है जो तैयारी कर रहे हैं और जो इस बार एग्जाम दिया है।
हाँ। बिल्कुल।
और सर रिजल्ट भी जो है बहुत जल्दी निकलना।
ठीक है, तो तो देखिए जो बच्चे, जिन बच्चों ने एग्जाम दिया है वो स्पष्ट तौर पे कह रहे हैं कि इस बार का पेपर इतना आसान भी नहीं था कि 720 में से 720 इतनी बड़ी संख्या में, इतनी बड़ी संख्या में ले आए। मकरंद के साथ भी बहुत सारे बच्चे हैं, एक बार वहां भी चलना चाहिए। मकरंद, आपके साथ जो बच्चे हैं क्या बोल रहे हैं जरा मैं चाहूंगा कि उनकी बातें सुनवाइए आप हमें।
जी बिल्कुल, सबसे मेरी बात हुई है और ज़्यादातर बच्चों का यही कहना है कि जिस हिसाब से उन्होंने मेहनत की थी और जिस हिसाब से नंबर आए थे उस हिसाब से जो रैंक आई है उसमें झोल है। परिधि राठौर हैं, शुरुआत उनसे करते हैं, बाकी बच्चे भी हैं। शुरुआत इनसे इसलिए क्योंकि इनकी 4000 रैंक है और बाकी डिटेल इनसे पूछते हैं। आपकी 4000 रैंक है, टोटल मार्क्स कितने थे?
691।
691 मार्क्स थे। आपको क्या उम्मीद थी, कौन सी रैंक आई?
मुझे मतलब ये एक्सपेक्टेड था कि जो रैंक है वो थाउजेंड के अंदर आ जाएगी,
थाउजेंड के अंदर आ जाएगी। वजह क्या थी इतने कॉन्फिडेंस की थाउजेंड के अंदर आने की?
क्योंकि लास्ट ईयर जब 693 पर भोपाल की टॉपर थी तो उसकी जो रैंक थी वो भी अराउंड 600 के अराउंड ही थी। मतलब तो मुझे लगा था कि मतलब इस साल अगर थोड़ा बहुत रैंक में जंप होगा भी तो वो अंडर थाउजेंड तो आ ही जाएगी, बट इट्स अराउंड 4000।
अच्छा, टॉपर के कितने मार्क्स थे?
Topper Bhopal 693
भोपाल टॉपर के 693 मार्क्स थे।
जी, उसकी रैंक 598 थी।
और उसकी रैंक क्या थी? 598 थी। यानी आप देखिए सीधे सीधे साढ़े तीन हजार रैंक ऊपर चढ़ गए केवल दो मार्क्स के ऊपर। आपकी कौन सी रैंक?
मेरी 6000 रैंक है और मेरे 685 मार्क्स आए हैं। लास्ट ईयर इसी पे 900,000 के आसपास रैंक थी और इस बार सीधा 6000 पे रैंक गई है, विच इज़ बिल्कुल भी एक्सपेक्टेड नहीं था इतना ज़्यादा।
बिल्कुल एक्सपेक्टेड नहीं है। आपको क्या लग रहा है कि कुछ तो गड़बड़ है जिसकी जांच होनी चाहिए?
हाँ, डेफिनेटली पेपर लीक हुआ है। ऊपर से लोगों को अंडर नॉर्मलाइजेशन फार्मूला उनको टाइम लॉस को कंपनसेट करने के लिए ग्रेस मार्क्स दिए गए हैं और कुछ क्लैरिफिकेशन नहीं किन बच्चों को दिए गए हैं। और इससे पहले नीट की हिस्ट्री में कभी ऐसा नहीं हुआ कि ग्रेस मार्क्स दिए गए और प्लस nta ने प्री इन्फॉर्म नहीं किया, हमें रिजल्ट सीधा दे दिया और प्री इन्फॉर्म नहीं किया गया कि ग्रेस मार्क्स मिले हैं बच्चों को।
यानी बहुत सारे झोले। आपकी क्या रैंक है?
मेरी अराउंड ट्वेंटी टू थाउजेंड रैंक है, अराउंड फोर फाइव थाउजेंड तक थी।
एक्सपेक्टेड क्या थी? क्या आपको लग रहा है क्या गड़बड़ी हुई?
पेपर लीक एक मेन रीज़न है क्योंकि नॉर्मल टेलीग्राम चैनल्स के थ्रू हुआ है, तो इतना तो खाली सामने आया है। एक बिहार में भी था जिसमें लोग कह रहे हैं कि प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई, तो ऐसे और भी केसेस हैं जो अभी सामने ही नहीं आए।
प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए। आपको भी लग रहा है कि कुछ गड़बड़ है?
जी बिल्कुल गड़बड़ है, क्योंकि जैसे मेरे रैंक 670 है और मेरी रैंक आई 14,000। पिछले साल 2,000 रैंक थी, मेरे को एम्स भोपाल आराम से मिल जाता, like it was the most safest marks. But अब तो ये परेशानी है कि अब मिलेगा नहीं मिलेगा। अब इनने किस बेसिस पे रैंक्स दे दी। अब मान लीजिए किसी के सेम नंबर आए, उन दो, दो बच्चों के सेम नंबर आए, उनकी रैंक के डिफरेंस में 200-300 बच्चों का फर्क है।
जी मकरंद, मकरंद
आपने किस बेसिस पे रैंक दे दी? अब एक बात बताइए, 67 बच्चे जिनके 720 आए हैं।
अब वही परेशानी बहुत।
बिल्कुल। तो आप जरा देखिए, बच्चों का डिसअपॉइंटमेंट देखिए, कितनी निराशा हुई होगी इन बच्चों की कि जिन बच्चों को लग रहा था कि उनको एम्स मिल जाएगा, इस देश का कोई ना कोई एम्स एम्स जैसा संस्थान मिल जाएगा।
जी, एक पेरेंट्स भी है, उनसे आखिरी बार बात कर लेते हैं। क्या आपको लग रहा है?
आपको पता ही होगा कि इस देश में सबसे प्रीमियर इंस्टीट्यूट है, अगर मेडिकल की पढ़ाई करनी है, डॉक्टरी की पढ़ाई करनी है, तो सबसे शानदार अगर कोई इंस्टीट्यूट है तो एम्स है। और जिन बच्चों को उम्मीद थी कि एम्स मिल जाएगा, उनको उनको इस बार यह भी नहीं पता लग रहा है कि उनको पता नहीं कौन सा कॉलेज मिलेगा। भाई आप सोचिए कि किस तरह के रिजल्ट आए। और इस बार इस समय हम लौटेंगे इसी हमारा जो ये जो आप मुहिम जो हमारी है वो जारी है, लेकिन इस बीच में एक बड़ी खबर आ रही है, जरा उसका रुख कर लेते हैं। कंगना रनौत को थप्पड़ मारे जाने की खबर है और चंडीगढ़ एयरपोर्ट पर कंगना रनौत के साथ बस रुकी हुई है, उनको थप्पड़ मारने की बात कही जा रही है। और सीए सीआईएसएफ कर्मी है कुलविंदर कौर ने, उसने उसने थप्पड़ मारा है कंगना रनौत को। और ये एक बहुत बड़ी खबर इस समय हम देख रहे हैं। और ये देखिए कुछ तस्वीरें हैं, लगता है उसके उसी दौरान की या उसके बाद की तस्वीरें हैं। तो कंगना रनौत की तरफ से पुलिस को शिकायत दी गई है और ये आरोप है कि किसानों के मुद्दे को लेकर उस महिला ने, उस पुलिसकर्मी ने कंगना रनौत को थप्पड़ मारा है। ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, एक्सक्लूसिव तस्वीरें, और ये चंडीगढ़ एयरपोर्ट की तस्वीर है। तो हम आपको दो तस्वीरें दिखा रहे हैं इस समय, एक तो चंडीगढ़ एयरपोर्ट की तस्वीर और दूसरी उस महिला आरोपी महिला पुलिसकर्मी की तस्वीर जिसने कि कंगना रनौत को थप्पड़ मारा है। और कंगना रनौत आपको पता ही होगा कि इस अभी जो नवनिर्वाचित सांसद हैं और इस बार जो लोकसभा के चुनाव हुए हैं उसमें मंडी से वो चुनी गई हैं और मंडी की जनप्रतिनिधि हैं और उनको चंडीगढ़ एयरपोर्ट पर थप्पड़ मारने की खबर आ रही है। तो हम एक बार फिर से रुख करते हैं operation blackboard का, और हमने जैसा कि आपको पहले बताया कि इस बार जो नीट की परीक्षा के एग्जाम जो रिजल्ट आए हैं वो इतने चौंकाने वाले हैं कि बच्चे तो बच्चे, सारे एक्सपर्ट को भी समझ में नहीं आ रहा है कि आखिर ये परीक्षा के रिजल्ट किस तरीके से तैयार किए गए हैं। हैरान करने वाला रिजल्ट है। और जिस, जिस supreme court के जिस फैसले का हवाला दिया जा रहा है, जिसको nta ने हवाला दिया कि भाई हमने ग्रेस मार्किंग क्यों की, Disha Panchal versus Union of India, जिस इस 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 आ, ये उसकी कॉपी हमारे पास है। और इसमें एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात है जिसका कि ध्यान नहीं रखा गया, इस बार ग्रेस मार्किंग जो नीट ने की है उसका ध्यान नहीं रखा। उस इसमें साफ साफ लिखा हुआ है इसके पांचवें पन्ने पे कि जब भी ग्रेस मार्किंग की जाएगी, जब भी ग्रेस मार्किंग, इसके जजमेंट के सातवें पेज पे लिखा हुआ है कि जब भी ग्रेस मार्किंग की जाएगी इस बात का ध्यान रखा जाएगा कि जो रैंकिंग है बच्चों की, जो पहले से जो रैंकिंग डिसाइड हुई है, जो एग्जाम में एग्जाम रिजल्ट के हिसाब से, उस रैंकिंग में कोई हेर फेर ना हो। हम इस तरीके से ग्रेस मार्किंग दें कि जिससे जो ओरिजिनल बच्चे हैं जो रैंक में आ रहे हैं ऑल इंडिया रैंक में, उनकी रैंकिंग गड़बड़ ना हो। अगर मान लिया कि किसी पहले से जो रिजल्ट तैयार किया गया उसमें अगर किसी बच्चे की रैंकिंग इक्यावन है और आपने कुछ बच्चों को ग्रेस मार्क दे दिया जिसकी वजह से वो जो इक्यावन रैंक वाले बच्चे के बराबर उसका मार्क्स हो गया, तो ऐसा नहीं है, या उससे ज्यादा हो गया तो ऐसा नहीं है कि इक्यावन वाला बावन बावनवें रैंक पे चला जाएगा, बल्कि ये जो नया जो बच्चा जिसको कि जो ग्रेस मार्क लेके आया है उसकी रैंकिंग इक्यावन ए, इक्यावन बी, इक्यावन सी टाइप हो जाएगी। यानी कि वो जो ओरिजिनल बच्चा जिसने कि अपनी मेरिट पे अपने मेहनत से अपनी एक रैंकिंग हासिल की है, उसकी रैंकिंग पे कोई असर नहीं पड़ना चाहिए। लेकिन इस बार nta ने जिस तरीके से ग्रेस मार्किंग दी है उससे बहुत मेधावी मेधावी छात्रों की रैंकिंग बहुत पिछड़ गई है। जिनको एम्स में एडमिशन लेने का जिन्होंने ख्वाब पाल रखा था उनको साधारण मेडिकल कॉलेज भी मिलना मुश्किल हो रहा है। ये इस तरह के रिजल्ट आए हैं इस बार। आप सोचिए, 25-27 लाख बच्चे जिस एग्जाम में शामिल होते हैं उसकी परीक्षा और उसके रिजल्ट में इस तरीके की धांधली, इस तरह की लापरवाही, क्या यह बर्दाश्त कर, की जाने वाली चीज है? हम आपको कुछ और चीजें दिखाना चाहते हैं। हमने आपको कहा था कि हम एक एक करके, ऐसे एक नहीं, हमारे पास दसियों सबूत है जिसको देखने के बाद आपको अंदाजा हो जाएगा कि किस तरीके से इस बार nta ने नीट की परीक्षा में धांधली की है। जरा वो दिखाइए कि रैंक, जो अभी हमने आपको बताया कि मार्क्स और रैंक का क्या गड़बड़ झाला है, रैंक और मार्क्स में कैसे बड़े पैमाने पे घालमेल किया गया है, जरा उसकी एक बानगी देखिए, एक छोटी सी बानगी देखिए। यहां एक बच्चा है, इसकी आइडेंटिटी हमने जानबूझकर डिस्क्लोज नहीं की है, लेकिन इसका, इसको करीब पांच सौ नवासी, यहां आप, आप शायद स्पष्ट ना देख पा रहे हो, लेकिन मैं आपको बताता हूं कि पांच सौ नवासी नंबर है इसके और इसकी रैंक है तैतालीस हजार समथिंग। पांच सौ नवासी जिसको नंबर मिले हैं उसकी ऑल इंडिया रैंक है तैतालीस हजार पांच सौ चौदह, तैतालीस हजार पांच सौ चौदह। कितने वाले को? पांच सौ नवासी रंग अंक लाने वाले को। और उसी के सामने एक दूसरा बच्चा है, एक दूसरा बच्चा है, इसने कितने नंबर स्कोर किए? इसने नंबर स्कोर किया 618 और इसको रैंक क्या मिला है? इसको रैंक मिला है इकसठ हजार चौदह। है ना कमाल कि भाई जिसने ज्यादा मार्क्स लाया उसकी रैंकिंग बिगड़ गई, वो इकसठ हजार, इकसठ हजार पर है। इस, इस बेचारे को कोई कोई नाम का भी मेडिकल कॉलेज नहीं मिल पाएगा। और जिसने इससे 618 के मुकाबले जिसने पांच सौ नवासी स्कोर किया उसको बीस हजार, करीब करीब सत्रह हजार कम की रैंकिंग मिली, उसको सत्रह हजार ऊपर रखा गया, रैंक में वो सत्रह हजार ऊपर है।
और जिसने इससे 20 अंक ज्यादा स्कोर किया, 20 क्या, यूं समझिए कि 11 और और 18, यानी कि 29 अंक ज्यादा स्कोर किया, 29 मार्क्स ज्यादा लाया, वो उससे 20,000 नीचे। कमाल है। ये इस तरीके से रिजल्ट तैयार किए गए हैं और इसका क्या एक्सप्लेनेशन है nta के पास, उसको भी देना चाहिए, उसको भी बताना चाहिए कि ये भाई कम मार्क्स वाला ये ऊपर कैसे बैठा हुआ है और ये ज्यादा मार्क्स वाला नीचे कैसे बैठा हुआ है। इसका भी तो कोई जवाब nta दे। इसमें कौन सी ग्रेस मार्किंग हुई है? डॉक्टर संजय गर्ग, मैं आपके पास भी आऊंगा, लेकिन हमारे साथ कुछ और भी मेहमान हैं। राहिल शेख हैं हमारे साथ, सीईओ हैं नीट प्रेप डॉट कॉम के। इनके साथ, इनके साथ भी बहुत सारे बच्चे नीट की तैयारी करते हैं। राहिल शेख, ये इस तरह के जो रिजल्ट आए हैं, ये समझ में आ रहा है आपको क्या कि क्या हुआ होगा?
जी आ, कुछ सवाल ऐसे हैं जो कि समझ के परे हैं, जैसे कि एक सेंटर से आठ बच्चे कैसे हो सकते हैं जो कि टॉप 69 में हैं। छह बच्चे ऐसे हैं जिनके 720 नंबर हैं, एक बच्चा है जिसके 719 हैं, एक बच्चा है 718 हैं। ये सब लोग एक ही सेंटर से हैं हरियाणा के, तो ये बात हमारी समझ के परे है। कट ऑफ इस बार काफी ऊपर जाने वाला है ऐसा लग रहा है, क्योंकि लगभग 25,000 सरकारी सीट्स होती हैं अनरिजर्व कैटेगरी की, जिसपे पिछली बार 2023 में कट ऑफ 610 गया था, यानी 25,000 रैंक 610 नंबर पे गई थी। इस साल ऐसा लग रहा है कि 25,000 रैंक 655 650 के बीच में स्कोर पे बंद होगा, तो कट ऑफ लगभग 45 नंबर से बढ़ गया है। ये एक बहुत बड़ा चेंज है। कुछ चीजें इसमें समझने वाली ये है कि इस बार सिलेबस कम हुआ है। पहले करीब सत्तानवे चैप्टर थे, इस बार करीब नवासी चैप्टर हैं, 79 चैप्टर्स हैं, जिसका मतलब ये है कि 20 चैप्टर के आसपास कम हुए हैं, तो कट ऑफ थोड़ा ऊपर जा सकता है, 15 नंबर 20 नंबर का डिफरेंस आ सकता है, लेकिन इतना बड़ा डिफरेंस हमारी समझ के थोड़ा परे है। और खास बात यह है कि आठ बच्चे एक सेंटर से अगर टॉप 69 में हैं, तो ये बात थोड़ी समझ के परे है।
हम्म हम्म
हम लोग ये चाहते हैं कि nta इस चीज का एक एक्सप्लेनेशन दे। एक छोटा सा एक्सप्लेनेशन हमारे सामने ऑलरेडी ट्वीट के जरिए आया है।
हम्म
हमें पता चला है कि nta ने क्लैरिफाई किया है कि 2018 की supreme court की रूलिंग के बेसिस पे उन्होंने बताया है, बट हम लोग बच्चों के बिहाफ पे ये रिक्वेस्ट करते हैं।
हाँ। हाँ। और उस रूलिंग की और उस रूलिंग की हकीकत क्या है वो हमने दिखा दिया। हमने बता दिया कि Disha Panchal versus Union of India का जो जजमेंट था वो क्या था और वो जजमेंट कैसे इस वाले एग्जाम पे लागू नहीं होता है, ये भी हमने बताया। राहिल शेख, तो बहुत सारे सवाल हैं। आपने बिल्कुल सही कहा है कि एक्सप्लेनेशन देना ही चाहिए, जवाबदेही बनती है nta की। 27 लाख बच्चों के भविष्य का सवाल है और अगर आप इतने बड़े एग्जाम में ऐसी हेराफेरी करने के बाद अगर चुप रहेंगे, इतना बड़ा घालमेल करने के बाद चुप रहेंगे, यह स्वीकार नहीं किया जाएगा। अभी और आज टाइम्स नाउ नवभारत पर हो रहा है एक बहुत बड़ा खुलासा।
खुलासा ये कि किस तरीके से इस बार नीट की परीक्षा और उसके बाद उसके रिजल्ट में बड़े पैमाने पर धांधली की आशंका जताई जा रही है और इस आशंका को ताकत किन बातों से मिल रहा है, उसका खुलासा आज हम operation black board में कर रहे हैं। और हम आपको दिखा रहे थे, अभी तक जो हमने आपको बताया, आपको जल्दी जल्दी से आज रिकैप करा देंगे और बताएँगे कि हमने क्या-क्या खुलासा किया है और अभी और कौन-कौन से खुलासे होने बाकी हैं। तो operation blackboard में अभी हमने एक बड़ा खुलासा ये किया कि किस तरीके से ग्रेस मार्किंग के नाम पर छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ हुआ है, कैसे उनको इस तरीके से मार्क्स दिए गए कि उनकी रैंकिंग में बहुत बड़ी गिरावट आ गई है और बहुत सारे होनहार बच्चे जिन्हें कि बहुत अच्छी रैंकिंग की उम्मीद थी, अचानक से इतने पीछे धकेल दिए गए हैं कि उनके लिए अच्छा कॉलेज मिलना भी अब मुश्किल हो रहा है। तो एक बहुत बड़ा, बहुत बड़ा खुलासा है operation ब्लैक, blackboard, जिसमें कि एक दो नहीं, एक दो लाख नहीं, बल्कि 25-27 लाख बच्चों के भविष्य का सवाल है और उनका पूरा करियर उससे जुड़ा हुआ है। आइए हम आपको दिखाते हैं अभी हमने जो खुलासा किया है अभी तक इस, इस पूरे, अ, ऑपरेशन में, उस पर जरा जल्दी से रिकैप कर लेते हैं। तो पहला रिकैप यह है, पहला पॉइंट यह है कि कैसे इस बार की परीक्षा में 720 में 720 यानी कि परफेक्ट स्कोर करने वाले जो बच्चे हैं उनकी संख्या में जबरदस्त इजाफा हुआ है। एक बार ये आपको लगेगा कि ये तो बहुत अच्छी बात है, इस देश के बच्चे मेधावी मेधावी हो रहे हैं, बहुत टैलेंटेड हो रहे हैं, तो बड़ी अच्छी बात है, लेकिन इसमें क्या झोल है हम आगे बताएँगे। इस बार सड़सठ बच्चे टॉपर लिस्ट में हैं, मतलब 720 में 720 लाने वाले बच्चों की संख्या सड़सठ है। ये बात क्यों चौंकाती है, ये बात क्यों हैरान करती है और ये बात क्यों हजम नहीं होती है, जरा इसको समझना है तो इस, इस आंकड़े पर गौर करिए। ये हम दिखा रहे हैं आपको 2018 से लेकर 2022 तक के आंकड़े। 2018 से 2022 तक के आंकड़े क्या बताते हैं? वो बताते हैं कि 2018 में एक भी बच्चा 720 नहीं ला पाया। 720 में 720 परफेक्ट स्कोर करने वाला एक भी बच्चा नहीं था। जो टॉप किया उसका, उसका, उसका रैंक, उसका, उसको मार्क्स मिले थे छह सौ, छह सौ इक्यानवे। आप सोचिए 25 लाख बच्चों में एक, एक भी बच्चा एक भी बच्चा 720 नहीं ला पाया भाई साहब, और इस बार सड़सठ बच्चे। 2019 में क्या हुआ? 2019 में 701 जो बच्चा लेकर आया और टॉप कर गया। 720 नहीं, 701 पे बच्चा टॉप कर गया और सिर्फ एक बच्चे ने 701 नंबर स्कोर किया। आप सोचिए, ये कोई, कोई सामान्य बात नहीं है। ये, ये दुनिया के सबसे मुश्किल एग्जाम्स में से एक है। इस देश के हर बच्चे का सपना होता है डॉक्टर इंजीनियर बनना, और 25-25 लाख बच्चे बैठते हैं उसमें और सिलेक्ट होते हैं कुछ हजार। कितना टफ है सोचिए। तो 2019 में 701 नंबर लाने वाला टॉप कर गया। 2020 में सिर्फ एक बच्चा 720 लाया। 2021 में एक बच्चा, सिर्फ एक बच्चा 720 लाया। 2022 में जो 715 ले आया और टॉप कर गया। ऐसे चार बच्चे थे, एक भी बच्चा नहीं लाया 720, और इस बार सड़सठ, 67। क्या ये बात हजम होने वाली है? अब जरा देखिए दूसरा झोल, ये भी हम दिखा चुके हैं आपको। ये देखिए दो बच्चों की मार्कशीट है। एक बच्चा जो पांच सौ नवासी नंबर लाता है उसका ऑल इंडिया रैंक है तैंतालीस हजार पांच सौ चौदह।
और दूसरा जो कि उससे 29 नंबर ज्यादा लाता है 618, उसका ऑल इंडिया रैंक क्या है? इकसठ हजार चौदह। उससे करीब करीब आप समझिए कि आ, नहीं भी तो सत्रह अठारह हजार रैंक नीचे। कैसे भाई, कैसे? इसका क्या लॉजिक है? ये दो बच्चों की मार्कशीट आपके सामने है। क्या nta को इसका जवाब नहीं देना चाहिए? क्या nta को इस बात का जवाब नहीं देना चाहिए कि ये झोल कैसे हुआ, ये इतने बड़े पैमाने पर गड़बड़ी कैसे हो रही है, और इसके बीच में जो बच्चे होंगे उनके करियर, उनके भविष्य का क्या, का, क्या होगा? ये कोई सामान्य बात नहीं है। जरा तीस-, तीसरा खुलासा दिखाइए। अभी ये सारे खुलासे हम कर चुके हैं और अभी ऐसे बहुत सारे खुलासे और करने वाले हैं। तो ये 67 बच्चों को 720 में से 720 नंबर कैसे आ गए, ये वो सवाल है जिसका जवाब nta को देना ही पड़ेगा। पहली बात। सवाल नंबर दो, नंबर कम लेकिन रैंक ज्यादा कैसे हुआ? ये एक ऐसा सवाल है जिसका भी जवाब nta को देना चाहिए। national testing agency ये वो संस्था है जो नीट की परीक्षा आयोजित करती है, ये परीक्षा कंडक्ट कराने वाली एजेंसी है और सारा घालमेल वहीं से शुरू होता है। सवाल नंबर तीन, ऑल इंडिया रैंकिंग पिछले पांच सालों में हाई, तो nta या नीट में ने जांच क्यों नहीं की? भाई अगर सड़सठ बच्चे अगर इतना परफेक्ट स्कोर ला रहे हैं तो क्या nta को नहीं लगता है कि इसकी जांच होनी चाहिए? ऐसा कैसे हो गया? क्या ये सामान्य असामान्य बात जो है, अगर कोई बहुत असामान्य घटना हुई है, असामान्य तरीके से रैंकिंग आई है, तो क्या उसकी जांच नहीं होनी चाहिए? लेकिन nta ने क्या किया? कुछ नहीं। सवाल नंबर चार, परीक्षा 720 नंबर की, हर सवाल चार नंबर का, फिर 718 और 719 नंबर का झोल क्या है, इसका जवाब देना चाहिए। जरा वो वाला ग्राफिक्स दिखाइए कि कैसे 718 और 719 ये मार्क्स टेक्निकली इंपॉसिबल है, टेक्निकली नहीं आ सकता है। कैसे, जरा दिखाइए एक बार। हम जल्दी से आपको बता देते हैं। बहुत सारे हमने बताया कि दो बच्चे ऐसे हैं जिनकी मार्कशीट भी हमने आपको दिखाई कि इन दोनों बच्चों को 719 और 718 नंबर आए। 718 और 719 नंबर क्यों नहीं आ सकते, जरा समझिए इसको। इसलिए संदेह है क्योंकि हर सवाल चार नंबर का है और 200 सवाल होते हैं और 180 के जवाब देने होते हैं। यानी कि अगर आप 180 में से 180 का जवाब देंगे तो आपको 720 नंबर, 720 के 720 नंबर मिलेंगे, जो टॉप मार्क्स होगा। इससे ज्यादा नंबर, नंबर किसी को नहीं आ सकते। निगेटिव मार्किंग का भी प्रावधान है, अगर आप एक सवाल गलत करेंगे तो एक नंबर कट जाएगा, जो मिला हुआ है उसमें से एक नंबर माइनस हो जाएगा। अब देखिए कि मैं कह रहा हूं कि क्यों 718 और 719 नहीं आ सकता। तो अगर मान लीजिए कि आपने 720 किया, यानी कि आपने 180 के सही जवाब दिए, तब तो 720 आएगा, जो कि, जो कि सड़सठ बच्चों के आए। लेकिन 718 719 क्यों नहीं आ सकता? सात, अगर आपने एक सवाल गलत कर दिया तो सात, 720 में से चार नंबर कट गए तो 716 आ गया। अब 716 तो, लेकिन चूंकि यहां पेनल्टी भी लगती है, आपने गलत जवाब दिया तो यानी कि एक नंबर कटेंगे, एक नंबर कटेंगे तो 716 में से एक माइनस हुआ, कितना आएगा? 715।
या यह हो सकता है कि आप एक सौ उन्यासी के जवाब दें और एक सौ उनासी के जवाब दिया और एक सौ उनासी सही हो गया तो कितना आएगा? 716। सो 715, 716 और 720, यही तीन पॉसिबिलिटी है, यही तीन संभावना है। इसके बीच में अगर कोई दूसरा नंबर आता है जो तो टेक्निकली संभव नहीं है, लेकिन ऐसा हुआ है। ऐसे बच्चों को कैसे मार्क्स आ गए? इसका जवाब भी nta को देना चाहिए, और जो जवाब दिया है nta ने वो बोगस है। क्यों बोगस है वो भी हम आपको बता चुके हैं। और बोगस कैसे था? उसने जवाब दिया कि Disha Panchal versus Union of India, इसमें एक supreme court का जजमेंट है और ये जजमेंट कहता है कि अगर किसी वजह से परीक्षा में देरी हुई तो, तो आपको ग्रेस मार्किंग दी जा सकती है, आपको कुछ नंबर एक्स्ट्रा दिए जा सकते हैं उसकी भरपाई करने के लिए, अगर आपकी गलती से नहीं बल्कि परीक्षा परीक्षक की गलती से, जो परीक्षा करने वाली एजेंसी, लेने वाली एजेंसी है उसकी गलती से अगर आपकी कुछ देरी हुई है, आपको समय कम मिला है, तो कुछ एक्स्ट्रा मार्क्स दे करके आपको उसकी भरपाई कर दी जाएगी। भाई <clears throat> ये जो जजमेंट है ये ऑनलाइन एग्जाम के लिए है, लेकिन नीट के एग्जाम फिजिकल हुए थे, यानी कि बच्चों ने सेंटर पर जाकर एग्जाम दिया। अगर वहां पे दो चार मिनट की देरी हो भी गई तो आप दो चार मिनट समय बढ़ा दीजिए उसका। आपने क्यों नहीं बढ़ाया? आपने सवाई माधव, माधोपुर में तो आपने शाम, शाम छह बजकर रात के नौ बजे तक आपने एग्जाम लिया, जबकि परीक्षा का समय दो बजकर दो, दोपहर दो से शाम के पांच का था। जब दो से पांच का जब नियत समय था, उसमें उसकी बजाय आप एक सेंटर पे रात में छह से नौ के बीच में ले सकते हैं एग्जाम, तो अगर किसी दूसरे सेंटर पे आपको अगर पांच मिनट दस मिनट की देरी हो गई एग्जाम कंडक्ट होने में, तो आपने नंबर तो वहां पर समय आपने क्यों नहीं बढ़ाया? और आपने इस तरीके से ग्रेस मार्किंग कर दी कि उससे हजारों बच्चों की रैंकिंग बहुत पिछड़ गई, पीछे चली गई। और किसको कितनी रैंकिंग और किसको कितना ग्रेस मार्क दिया, ये क्यों नहीं डिस्क्लोज कर रहे हैं आप? ऐसे कितने बच्चे हैं जिनको कि ग्रेस मार्क्स दिए गए, इसका खुलासा क्यों नहीं कर रहे हैं? कितने सेंटर थे जहां पर कि ग्रेस मार्किंग दी गई और क्यों दी गई, किन वजहों से उस सेंटर पर ग्रेस मार्किंग की गई, इसका जवाब क्यों नहीं दे रहा है nta? ऐसे पचासों सवाल हैं, ऐसे पचासों सवाल हैं जिसका जवाब nta नहीं दे रहा है। और इसीलिए आज हजारों बच्चे आंदोलित हैं, उद्वेलित हैं। हजारों ऐसे पेरेंट्स हैं जिनको लग रहा है कि उनके साथ धोखा हुआ है, उनके बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ हुआ है। अगर आपको भी लगता है कि आपके, आप इस मुहिम में शामिल हैं या आपको लगता है कि इस मुहिम को आगे बढ़ाना चाहिए और nta की जवाबदेही तय की जानी चाहिए, तो हैशटैग नीट का ऑपरेशन के नाम से हमारी जो मुहिम चल रही है, आप उस हैशटैग के साथ सोशल मीडिया पर पोस्ट करिए, अपनी राय जाहिर करिए और हमारी इस मुहिम से जुड़िए और nta को इस बात के लिए मजबूर करिए कि वो सामने आकर इस, इसका जवाब दे इन सारे सवालों का।
ये ऐसे सवाल हैं जो एक दो नहीं, दो चार दस हजार नहीं, दो चार लाख नहीं, सत्ताईस लाख बच्चों के किस्मत से जुड़ा हुआ है, सत्ताईस लाख बच्चों के भविष्य से जुड़ा हुआ है, और आप इसको इग्नोर नहीं कर सकते। मैं अभी और ऐसे बहुत सारे खुलासा करने वाला हूं। <clears throat> मैंने कहा आपको, बताया आपको कि कैसे इस बार सड़सठ बच्चों को परफेक्ट स्कोर 720 में से 720 मिले। हमने कहा कि भाई जब पहली बार एक बार में मैंने एक खबर देखी तो मुझे लगा कि भाई इस देश के बच्चे तो कमाल ही हो रहे हैं, हमारे बच्चे तो पता नहीं होंगे कि नहीं, लेकिन कमाल के बच्चे हैं। सात सौ बीस में 720 और एक दो नहीं सड़सठ, बहुत बहुत शानदार। और चार दिन बाद खबर आती है कि भाई साहब ये तो झोल है पूरा, तो पूरा कहानी दूसरी है। और वो कहानी क्या है हम आपको दिखाते हैं। हरियाणा का एक सेंटर है, हरियाणा का एक परीक्षा केंद्र है, और उस परीक्षा केंद्र पे आपको पता है एक दो नहीं, एक दो नहीं, आठ आठ टॉपर है। आठ बच्चे ऐसे हैं, आठ बच्चे ऐसे हैं, और रोल नंबर के साथ मैं दिखा रहा हूं, मैं उनकी आइडेंटिटी डिस्क्लोज नहीं करना चाहता हूं। बहुत मुमकिन है कि उसमें से कुछ बच्चे वाकई बहुत मेधावी होंगे, बहुत बहुत प्रतिभावान होंगे, और वो 720 में से 720 लाने में सक्षम होंगे, लेकिन उसके बावजूद यह सवाल बना रहेगा कि, कि हरियाणा के एक ही सेंटर पे, एक ही सेंटर पर आठ के आठ बच्चों को 720 में 720 कैसे आ गया, जबकि पिछले पांच सालों में, पिछले पांच सालों में कम से कम पांच सालों में कितने बच्चे होंगे आप अंदाजा लगाइए। एक साल अगर एक साल में अगर 25 लाख बच्चे एग्जाम देते हैं तो सवा करोड़ बच्चे, सवा करोड़ बच्चों में सिर्फ दो बच्चों ने 720 नंबर लाए। सवा करोड़ बच्चों में सिर्फ दो बच्चों ने 720 अंक स्कोर किया पांच सालों में। और यहां, और यहां एक सेंटर पे आठ बच्चे 720 में 720 ला रहे हैं। ये कोई सामान्य बात है क्या? ये बात ऐसी है जो हजम हो जाए? कमाल करते हैं। देखिए रोल नंबर के साथ दिखा रहे हैं। मैं कह रहा हूं क्यों एक ही सेंटर, इस नंबर पे गौर करिएगा। ये जो आप देख रहे हैं आखिर के तीन नंबर, तीन अंक छोड़ दीजिए, ये रोल नंबर है। रोल नंबर तो पूरा है, लेकिन इसके पहले जैसे 460 है, इसके पहले सेंटर का कोड है। ये सेंटर का कोड जरा देखिए, सारे सेंटर के कोड वही है, 2307010, ये देखिए 2307010, लास्ट के सिर्फ ये तीन डिजिट अलग होंगे। ये अलग अलग बच्चे हैं। और दिखाइए और जो नंबर है, और देखिए ये तीन नंबर, तो लास्ट में एक सौ अड़सठ है इसके, ये 333 है, ये 403 है। और जरा दिखाइए, और सब ऑल इंडिया रैंक वन है भाई साहब, सबका ऑल इंडिया रैंक वन है, सब 720 नंबर लाने वाले हैं, याद रखिएगा, सब 720 नंबर लाने वाले हैं। ये एक सौ छियासी, एक सौ अंठानवे, बाकी के सारा जो सेंटर कोड है वो एक है। ये हरियाणा का झज्जर का एक सेंटर है। क्या हो रहा है भाई वहां?
ये कोई, आप जरा एक एक सामान्य आदमी की तरह सोचिए, एक मिनट के लिए रिलैक्स होकर सोचिए कि क्या ऐसा संभव है क्या? अगर नहीं है तो इसकी जवाब, इसका जवाब कौन देगा? ये ऐसे सवाल हैं जिसको कि आप आसानी से इग्नोर नहीं कर सकते, इसे खारिज नहीं कर सकते आप, इसे दरकिनार नहीं कर सकते इस सवाल को कि इस देश के आठ, कि इस देश में एक ही सेंटर पे आठ आठ all, all India top ranker, all India topper बैठते हैं। बहुत सारे लोग हैं जो ऐसे इन्हीं सवालों से जूझ रहे हैं और इन सवालों का कोई उनके पास कोई लॉजिकल आंसर नहीं है। उनको समझ में नहीं आ रहा है कि क्या हो गया, क्या हो रहा था। और nta है, मस्त है, कोई फर्क ही नहीं पड़ता, कोई जवाबदेही नहीं। एक, एक और, एक और बात है इसी के साथ जोड़ के, उसके बाद मैं चलूंगा अपने मेहमानों के पास। nta ने एक दो झोल नहीं किया। आपको पता होगा कि जब कोई एग्जाम होना होता है तो एग्जाम के पहले आपको फॉर्म भरना होता है। फॉर्म भरने की एक नियत तारीख होती है कि एक कट ऑफ डेट होता है कि भाई इसी तारीख तक आप फॉर्म भर सकते हैं, उसके बाद फॉर्म नहीं भर सकते। तो उसी ढंग से इस बार जब नीट के एग्जाम हुए तो उसके फॉर्म भरने की एक तारीख थी, वो तारीख खत्म हो गई, सारे बच्चों ने फॉर्म भर दिया। फिर nta को एक दिन, nta के जो भी करता धरता है उनको सपना आया होगा। अब वो सपने के पीछे की कहानी क्या है वो nta के लोगों को बताना पड़ेगा, लेकिन उन्होंने एक सर्कुलर जारी कर दिया और उन्होंने कहा कि भाई वो सर्कुलर की कॉपी मेरे पास है, वो मैं आपको दिखाना चाहूंगा। और, अ, और उस सर्कुलर में कहा गया, उन्होंने कहा कि भाई, अ, हम जो है ये फॉर्म भरने की तारीख जो है ना दो दिन और खोल रहे हैं। उन्होंने नौ, ये देखिए, 9 और 10 अप्रैल को, है ना, 9 और 10 अप्रैल को, जरा जूम करिए कैमरा, कैमरा जूम करके दिखाइए। ये 9 और 10 अप्रैल को उन्होंने कहा कि आप और फॉर्म भर सकते हैं, है ना। 9 और 10 तारीख को उन्होंने कहा कि आप और फॉर्म भर सकते हैं। भाई ये 9 और 10 तारीख को जब फॉर्म भरने की डेट निकल चुकी थी तो फिर 9 और 10 तारीख की डेट किसके लिए खोली गई, क्यों खोली गई? क्या इसके पीछे कोई मकसद था? इसके पीछे क्या यह मकसद था कि कुछ ऐसे बच्चों की बैकडोर एंट्री कराई जाए जिनको कि किसी एक ही सेंटर पर अलॉट किया जाए, फिर उस सेंटर पर परीक्षा में कुछ के समय कुछ डिले कर दिया जाए और फिर बाद में उन सबको ग्रेस मार्क्स देके और सबको पास करा दिया जाए? क्या यह क्रोनोलॉजी थी? क्या यह साजिश थी? ये सवाल उठने जायज हैं।
अगर एक सवाल, अगर ये इस, मैं जो कह रहा हूं ये बात गलत भी है तो भी ये ऐसा सवाल है जिसका जवाब nta को देना पड़ेगा कि आखिर ये दो दिन किसके लिए, ये दो दिन किसके लिए खोला गया था फॉर्म भरने के लिए, किसको फॉर्म भरवाना चाहता था nta, जिसके लिए तारीख दो दिन खोला गया। हमारे साथ डॉक्टर रितु चोपड़ा हैं। डॉक्टर रितु चोपड़ा डॉक्टर हैं पेशे से, लेकिन एक मदर भी हैं और इनके, इनकी, इनकी बच्ची भी, या माफ करिएगा बच्चा या बच्ची, इनकी, इनके भी जो चिल्ड्रन हैं वो नीट, नीट की परीक्षा दे रहे थे।
हाँ जी, मैं डॉक्टर हूँ।
अब ये इनके अपने अपने व्यक्तिगत अनुभव हैं, कैसे कितना ट्रॉमेटिक रहा है रिजल्ट ऐसे सैकड़ों नहीं हजारों बच्चों के लिए और उनके मां-बाप के लिए। डॉक्टर रितु चोपड़ा से समझते हैं एक पूरा क्या घालमेल हुआ था। डॉक्टर रितु चोपड़ा।
नमस्कार जी, मेरी बेटी सिक्स एट्टी मार्क्स लाई और जैसे कि लास्ट ईयर से एक्सपेक्टेड था, चलो हमें लगा थोड़ा इन्फ्लेट होगा बट टू थाउजेंड के पास पास आ जाएगी रैंक। उसकी रैंक आई है eighty eight thousand eight hundred and sixty one, eight eight six one.
हम्म हम्म
मतलब मैं, मैं क्या, मुझे लगता है मेरे जैसे सारे पेरेंट्स ऐसे शौक में है कि मैं आपके इस शो पे थोड़ा इमोशनल हो सकती हूँ। मैं आपका पहले थैंक्स करूंगी कि कम से कम आपने इस चीज को टेकअप करा है। मैं दो रात से सोई नहीं हूँ और मैं कोई डिटेक्टिव नहीं हूँ, लेकिन मेरे दिमाग में यही जो आप सवाल रेज कर रहे हैं, मेरे दिमाग में यही आए जा रहे हैं, ये विंडो किसके लिए खुली, फर्स्ट थिंग। सेकेंडली, अगर nta इतना एफिशिएंट नहीं होता तो ये लॉस ऑफ टाइम होता ही क्यों? आप महीनों से एक एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और आप पंद्रह पंद्रह मिनट टाइम से स्टार्ट नहीं करा पाए एग्जाम, लेकिन आपकी एफिशिएंसी तब सामने आई जब आपने थर्ड को तो रात को दी फाइनल आंसर की, चौदह को निकलने वाला रिजल्ट आपने चुपचाप चार तारीख को निकाल दिया। क्यों?
हम्म।
आप सब जानते हैं कि इलेक्शन का दिन था, किसी का नजर नहीं पड़ेगी, मीडिया हाउस कोई जगेंगे नहीं और हम इसमें कहीं ना कहीं निकल जाएंगे। एक दूसरा मेरे को बहुत मन में बारी बारी डाउट आ रहा है, हम सबको पता है कि दो बहुत बड़े सेंटर्स हैं, कोचिंग सेंटर्स, मैं नाम लेना नहीं चाहूंगी, ये एक एक बच्चे को ट्रैक करके रखते हैं अपने, जो इनके सेंटर से बच्चे पढ़ते हैं, इनको बच्चा जिस दिन एग्जाम देकर आता है उस दिन से ओएमआर आप समझते हैं ना, आंसर जो शीट आती है उसको ओएमआर कहते हैं नीट में, इनको सारा पता होता है।
हम्म। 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 हम्म।
जिस दिन ओएमआर आई है इन्होंने अपना फटाफट से निकाला, एक सेंटर ने निकाला कि हमारे पांच बच्चों के सात सौ बीस हैं, दूसरे सेंटर ने निकाला कि हमारे चार बच्चों के सात सौ बीस है, चलो थोड़े बहुत कहीं और होंगे।
हम्म।
जैसे चार को रिजल्ट आया है, पांच के तो हो गए छब्बीस और चार के हो गए सोलह।
हम्म। हाँ, मैं एक सेकंड के लिए आपको एक मिनट के लिए रोकूंगा डॉक्टर रितु चोपड़ा, मैं एक मिनट के लिए रोकूंगा। एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट तस्वीर आ रही है, उसको दिखाना चाहिए। और इस समय राष्ट्रपति भवन में किस तरीके से मोदी, नरेंद्र प्रधानमंत्री मोदी के तीसरे शपथ की तैयारी चल रही है, ये आप उसकी तस्वीरें हम आपको दिखाना चाहते हैं। और राष्ट्रपति भवन में जो तैयारियों का जो सिलसिला है वो शुरू हो चुका है और 9 जून को शपथ होना है और उसकी तैयारी की ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। ये राष्ट्रपति भवन की हम तस्वीरें दिखा रहे हैं जहां पर कि तीसरी बार प्रधानमंत्री मोदी शपथ लेंगे। तो मोदी 3.0 की तैयारियों की जो शुरुआती तस्वीरें हैं वो हम आपको दिखा रहे हैं और ये राष्ट्रपति भवन की तस्वीरें हैं तस्वीरें हैं जहां पर कि प्रधानमंत्री मोदी शपथ लेने वाले हैं। और जैसा कि आपको पता है कि शपथ की बड़ी तैयारी की जा रही है, भव्य तैयारी की जा रही है। भले ही इस बार थोड़े रिजल्ट मन मुताबिक नहीं रहे, लेकिन जैसा कि प्रधानमंत्री मोदी कहे कह, कहते रहे हैं कि ये पॉलिटिक्स है, ये राजनीति है और इसमें उतार चढ़ाव चलता रहता है, लेकिन सरकार अपने इरादों को लेकर, अपने वादों को लेकर वचनबद्ध है और उसमें कोई कमी नहीं देखने को मिलेगी इस बार भी। तो ये देखिए तस्वीरें हैं जो राष्ट्रपति भवन की है और इस समय वहां किस तरह की तैयारी चल रही है वो तस्वीरें हमने आपको दिखाई। तो एक बार फिर से हम डॉक्टर रितु चोपड़ा का रुख करते हैं। डॉक्टर रितु चोपड़ा, आप कह रही थी कि हाँ कि, कि, किस तरीके से ए, हाँ
पहले तो मेरे को मोदी जी, पहले तो मैं मोदी जी को बहुत बहुत बधाई दूंगी, लेकिन मैंने आज पीएमओ ऑफिस में भी लॉगिन करने की कोशिश करी और मेरे मोदी जी से भी रिक्वेस्ट है कि प्लीज हमारे बच्चों को जस्टिस दिलाएं और इसमें हंड्रेड परसेंट इन्होंने जो आंसर की रिलीज करी है और रिजल्ट निकालने के बीच में कुछ गड़बड़ करी है, नहीं तो वो सेंटर्स जो थे वो, वो बच्चे पांच से छब्बीस कैसे हो गए, वो बच्चे चार से सोलह कैसे हो गए, इनको तो एक एक बच्चे का पता होता है।
जी। हम्म। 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 अच्छा। हाँ बिल्कुल।
इसका जवाब हमें चाहिए।
तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात कह रही हैं। पता नहीं हमारे जो सामान्य दर्शक हैं जो कि इस तरह की परीक्षाओं के बारे में, उसके तौर तरीकों के बारे में जो बहुत ज्यादा नहीं समझते, उनको उनको एक सामान्य भाषा में मैं समझाने की कोशिश करता हूं कि डॉक्टर रितु चोपड़ा क्या कह रही हैं। तो जब परीक्षा हुई तो परीक्षा के बाद <clears throat> रिजल्ट आने से पहले जो परीक्षा के जो पेपर्स थे, जो जो क्वेश्चन पेपर थे, तो क्वेश्चन पेपर सब ज्यादातर ऑब्जेक्टिव होते हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं कि मतलब आपको सवाल पूछे जाते हैं, उसमें से चार आपको ऑप्शन दिए जाते हैं, जैसा मूड मीटर में हम करते हैं अक्सर आपके सामने कि हम सवाल पूछते हैं और तीन ऑप्शंस होते हैं, आप उसको स्कैन करके उसका जवाब देते हैं। तो उसी तरीके से उसमें भी होते हैं, चार ऑप्शंस होते हैं और उसमें से बच्चों को सही जवाब चुनना होता है। तो ये जब परीक्षा परीक्षा और रिजल्ट के बीच में जो परीक्षा लेने वाली एजेंसी है nta, तो उसका आंसर की जारी करती है कि ताकि बच्चे मिलान कर सकें कि भाई उन्होंने जो परीक्षा दी है उसमें से कितना सही और कितना गलत किया है, उनको एक अंदाजा लग जाए आंसर। क्या डॉक्टर रितु चोपड़ा, अगर मैं गलत बोल रहा हूं तो मुझे सही करिएगा। तो जी
आप, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, जो इनकी ऑफिशियल आंसर की आती है बच्चे उससे अपना ओएमआर को चेक कर लेते हैं और अपने नंबर निकाल लेते हैं।
चेक कर लेते हैं। तो तो डॉक्टर रितु रितु चोपड़ा कह रही हैं कि तीन तारीख की रात में आंसर की जारी हुआ, तीन तारीख की रात में, और चार तारीख की सुबह में रिजल्ट आ गया। भाई साहब, सत्ताईस लाख बच्चों का आंसर आपने रात भर में तैयार कर लिया और उनकी रैंकिंग भी तय कर दी।
भाई कौन सा सुपर कंप्यूटर लगाकर nta बैठा है? कमाल ही हो रहा है। भाई ये सब ऐसी बातें हैं जो कि लोगों को समझ नहीं आ रही कि रात में आंसर की जारी हुआ और सुबह में रिजल्ट आ गया। यानी कि जाहिर सी बात है कि आंसर की जो है आपने जब तैयार किया होगा उसके बाद आप उसकी उसकी जांच करेंगे। जो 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 प्रश्न पत्र आपने दिए हैं, जो आंसर शीट जो बच्चों ने जमा किया होगा, उसके बाद उसको आप उसकी जांच करेंगे। लेकिन आपने या तो पहले से करके रखा था, जो भी हो, लेकिन रात में आंसर की का आना, का आना और सुबह में रिजल्ट का आना, ये ऐसी बात है जो कि एक तो समझ में नहीं आ रही। लेकिन तारीख का झोल सिर्फ यही नहीं है, एक और बहुत बड़ा झोल है तारीख का, वो हम आपको अभी बताते हैं। लेकिन उससे पहले जरा एसडी सिंह के पास चलते हैं। एसडी सिंह supreme court में वकील हैं और नीट में जो एक गड़बड़ी हुई है परीक्षा की रिजल्ट में, उसको लेकर पीआईएल दाखिल कर रहे हैं। एसडी सिंह, ये nta को लेकर पहले भी आरोप लगते रहे, आपके पास क्या जानकारी है कि nta जिस तरह की तरीके से परीक्षाएं कंडक्ट कर, करता रहा है, उसमें क्या-क्या गड़बड़ियां आपको दिखी हैं अभी तक?
देखिए, इन, इन जो एजेंसी है ये स्टेट इंस्ट्रूमेंटलिटी है under article 12 of the constitution of India
हाँ, हम्म
और डायरेक्टली इट इज फंक्शनिंग इनके मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन और ministry of health family and health welfare.
हम्म हम्म
तो ये अनगाइडेड रूल्स नहीं बना सकते।
हम्म
इनको जो भी करना होगा इनको ट्रांसपेरेंसी मेंटेन करना है।
हम्म
जब अगर इनका कोई भी एक्शन, ये बड़ा सेटल लॉ है, supreme court का एक कहना है, सीरीज ऑफ द डिस्टेंस है, एक दो नहीं है, कि अगर स्टेट इंस्ट्रूमेंटेलिटी और स्टेट इटसेल्फ किसी कारणवश या कोई उनके एक्शन में आर्बिट्रेरीनेस है, इलीगलिटी है, ट्रांसपेरेंसी नहीं है, दैट विल बी वायलेटिव।
हम्म हम्म हम्म
वो आर्टिकल 14 का हनन होता है। आर्टिकल 14 हमारा फंडामेंटल राइट्स है, जिसमें बहुत क्लियरली लिखा गया है कि no discrimination by the state.
बिल्कुल, हाँ,
अगर आपके एक्शन से, आपके एक्ट से कोई इस हमारे जिस राइट का हनन होता है, वायलेट होता है, तो हम हमेशा उस कोर्ट में जा सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म
और इसमें supreme court जाने का इसलिए औचित्य बनता है कि पैन इंडिया इसका इफेक्ट है, रेमिफिकेशन है।
हम्म बिल्कुल। तो
तो जिस, हाँ, आप कुछ कहना चाहते थे
हाँ जी, मैं ये कह रहा हूं कि जो आप कह रहे हैं मैं उसको थोड़ा और सामान्य भाषा में बता देना चाहता हूं अपने दर्शकों को कि कि एसडी सिंह क्या कहना चाह रहे हैं।
प्लीज।
एसडी सिंह ये कह रहे हैं कि भाई अगर कोई परीक्षा एजेंसी जो कि इतने लाखों बच्चों का भविष्य तय करती है, वो अपने मन से जब मन में आए, जो मन में आए, नियम नहीं बना सकते। nta ने यही किया। nta ने क्या किया? nta ने जब ग्रेस मार्किंग की तो उसने पहले से नहीं बताया कि अगर आप परीक्षा में किसी वजह से देरी हो जाती है हमारी वजह से परीक्षा सेंटर पे, तो हम ग्रेस मार्किंग करेंगे, हम आपको एक्स्ट्रा नंबर उसके बदले में भरपाई करने के लिए देंगे, ऐसा नहीं बताया।
बिल्कुल सही।
और अपने मन से कई सेंटर पे उसने लोगों को ग्रेस मार्क्स दे दिए। भाई ये कैसे कर सकते हैं आप? आपको पहले बताना पड़ेगा कि अगर ऐसा हो गया तो हम ऐसा करेंगे, अगर ऐसा होगा तो हम ऐसा करेंगे। अगर आप नहीं बताते हैं और आप ऐसा करते हैं तो उसे वैलिड नहीं माना जाएगा, उसे वैध नहीं माना जाएगा, उसे उचित नहीं माना जाएगा, उसे नैतिक नहीं माना जाएगा। लेकिन यही अनैतिक काम किया है nta ने और वो अब जवाबदेही से बच रहा है। और भी बहुत सारी चीजें, और इसी, इसीलिए वो कह रहे हैं कि वो एक तरीके से हमारी जो हमारा जो मौलिक अधिकार है कि समानता का जो अधिकार है उसको उसके खिलाफ जाता है कि भाई जब सारे बच्चों ने एक साथ एग्जाम दिया, एक ही क्वेश्चन पेपर हल किया, तो आप कुछ बच्चों को इसीलिए इसलिए ज्यादा मार्क्स दे देंगे क्योंकि आपका क्वेश्चन पेपर वहां लेट से पहुंचा, आपकी परीक्षा की तैयारी नहीं थी, इसलिए कुछ बच, कुछ सेंटर पे बच्चों को एक्स्ट्रा नंबर दे देंगे आप।
देखिए
भाई साहब ऐसी परीक्षा, ऐसी परीक्षा दुनिया में कहां होती है?
एक बात और नोट कर लें,
कहां, कहां होती है ऐसी परीक्षा?
एक बार और, एक बार और नोट कर ले सर इसमें, अपार्ट फ्रॉम दिस, अगर किसी भी पेपर का पेपर लीक होने की संभावना है और पेपर लीक हो चुका है, दोनों बातें होती है, एफ I R launch हो गया है, इन्वेस्टिगेशन हो रहा है, इसके दौरान में उसके क्रेडिबिलिटी पर, उसके विश्वसनीयता पर बहुत एक बड़ा क्वेश्चन मार्क लग जाता है।
जी। हम्म हम्म बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। मैं आप दो चीजें और, चूंकि समय कम है इसलिए मैं जल्दी जल्दी में दो चीज, जो, जो तारीखों का झोल है वो एक जगह और है, उस पर हम अभी आएंगे और डॉक्टर संजय गर्ग से भी बात करेंगे। भाई जब <clears throat> इस बार नीट की परीक्षा हुई तो रिजल्ट एक्सपेक्टेड था 14 जून के आसपास, और शायद अगर मैं गलत नहीं हूं तो शायद नीट मतलब nta ने अपनी तरफ से भी कुछ संकेत दिए थे कि 14 जून के आसपास परीक्षा के रिजल्ट आएंगे, लेकिन आ गया 4 जून को।
हाँ जी जी।
और आपको पता है कि 4 जून को देश में एक अलग तरह का रिजल्ट चल रहा था और पूरे देश की नजर एक ही रिजल्ट पे थी और वो था देश का रिजल्ट कि भाई इस बार मोदी जी की सरकार बनेगी कि नहीं बनेगी, क्या होगा, कैसे होगा, राहुल गांधी का क्या होगा। जब पूरा देश लोकसभा चुनाव के रिजल्ट देखने में बिजी था, धीरे से नीट ने अपना रिजल्ट आउट कर दिया। यह रिजल्ट क्यों आउट किया गया 14 के बदले 4 को? इसको लेकर सवाल उठ रहे हैं और क्यों उठ रहे हैं जरा बताएंगे डॉक्टर संजय गर्ग। संजय गर्ग।
देखिए, मेरा नहीं बहुत लोगों का ये मानना है, क्योंकि ये सब जब बिहार में जो एफआईआर हुई उसके बाद में कुछ लोग supreme court में आए और हमारे चीफ जस्टिस साहब ने ये कहा कि मैं रिजल्ट को हम अभी नहीं रोकेंगे, लेकिन हम इसको सुनेंगे।
हाँ, हम्म। हाँ। हाँ।
इस दौरान एक जून को एक पीआईएल और दाखिल होती है supreme court में, जिसका ये अंदेशा था कि उस पीआईएल को इसी वीक में सुन लिया जाएगा।
हाँ। हाँ। अच्छा, मतलब सात जून के आसपास।
तो सात जून, आठ जून, छह जून, तो अगर ऐसा होता और इतने झोल अगर nta के होते तो उस रिजल्ट को स्टे कर दिया जाता, क्योंकि nta नहीं चाह रहा था।
अच्छा। हाँ। हम्म। हाँ।
जब इनको खबर लगी है कि एक तारीख को एक पीआईएल और दाखिल हुई है, तो इन्होंने आनन फानन में बिना किसी वेरिफिकेशन के चार तारीख को ये रिजल्ट जो है वो अनाउंस कर दिया, जिससे अपना पल्ला झाड़े। आप समझिए, nta एक कंडक्शन कराती है एग्जाम का, इसके बाद इसको एग्जाम के रिजल्ट mcc को देने हैं काउंसलिंग के लिए, तो अपना पल्ला झाड़ा जाए, जो घालमेल किया है, जो पैसा कमाया है, जो फर्जीवाड़ा किया है, उससे साइड में हो जाए, और जो सौ, दो सौ, पाँच सौ, हजार करोड़ रुपए इन्होंने तीस तीस लाख रुपए में पेपर बेच के जो कमाई करी है, उसको हम साइड में कर लें।
हम्म। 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 इस तरह के कोई एविडेंस मिले हैं?
जो जिस एफआईआर का हम जिक्र कर रहे हैं आपसे, वो एफआईआर I think S D Singh sir ज़्यादा बेटर बता पाएंगे कि उसके अंदर क्या-क्या एलिगेशन है, और ये कन्फेशन है बच्चों का, जिन बच्चों ने एग्जाम दिया है उनका कन्फेशन है कि उनके साथ क्या हुआ, उनको कहाँ ले जाया गया, उनको कैसे क्वेश्चन रटवाए गए।
हाँ। हम्म। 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 बिल्कुल।
तो I think मैं
सो ये, ये पूरी एफआईआर है पटना में।
पूरी एफआईआर।
आपको, आपको बता दूं जो कह रहे हैं, एक, एक जल्दी से, चूंकि समय कम है इसलिए मैं इसको जल्दी से इस बात को समराइज कर देता हूं कि 5 मई को परीक्षा थी और 5 मई की शाम में ही पटना में कई गिरफ्तारियां होती है और वहां जो बच्चे और कुछ बहुत सारे दलाल किस्म के लोग गिरफ्तार किए जाते हैं, वो इस बात को एक्सेप्ट करते हैं अपने बयान में कि हाँ, उनको एक रात पहले परीक्षा के पेपर मिल गए थे और उनको एक दूसरी जगह ले जा करके उनको परीक्षा के पेपर रटवाए गए और उन्होंने उसके बाद परीक्षा दी है। तो परीक्षा का पेपर आउट हो चुका है पहले और ये, ये, ये ऑन रिकॉर्ड है, एफआईआर है। तो इतनी सारी चीजों के बावजूद भी nta ने इसका कोई संज्ञान नहीं लिया और supreme court संज्ञान ले लेता, हो सकता है कि 5, 6, 7 तारीख को इस पर कोई फ-, कोई इस पर सुनवाई हो जाती, हो सकता है कि रिजल्ट रोक दिया जाता। इसीलिए nta ने आनन फानन में 4 तारीख को ये रिजल्ट आउट कर दिया। ये आरोप है घर, ये परिवार, ये जो बच्चों के परिवार वाले हैं, पेरेंट्स हैं, उनका ये आरोप है और इस आरोप का भी जवाब देना चाहिए nta को कि अगर ऐसा नहीं है तो फिर वो इसका जवाब दे कि ऐसा क्यों किया कि जो 14 जून को जिसकी जो रिजल्ट आने थे वो 4 जून को क्यों आए। तो ये, ये है सवाल। तो ऐसे, ऐसे बहुत सारे। तो एक और भी बात आ रही है इसमें कि पिछली दफा जो क्लैट मामले में जो परीक्षा करवाने वाली एजेंसी के खिलाफ भी कोर्ट गई, गई, गए थे कई लोग, और तब भी आरोप लगा था कि सवाल स्क्रीन पर नहीं दिख रहे थे और बार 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 आ जा रहे थे, ऑप्शन दूसरे सवाल के थे और कुछ और यहां दिख रहा था, सॉफ्टवेयर क्रैश हो रहा था, स्क्रीन ब्लैंक हो रहा था।
और इसकी वजह से जो है ये ये supreme court ने इस तरह के के रिजल्ट दिए के, के जजमेंट दिए थे और उस जजमेंट का बहाना बनाकर इस बार ग्रेस मार्किंग कर दी गई। बहुत कम, बहुत संक्षेप में, समय हमारे पास बहुत कम है। डॉक्टर गौड़ हैं हमारे साथ, जरा बताइए आपके और आपके बच्चे के साथ क्या क्या हुआ।
मैं ये बोलना चाहूँगा कि आ, मेरे बेट मेरे बेटे ने नीट का इस बार एग्ज़ाम दिया।
हम्म हम्म
हमें बहुत उम्मीदें थी, दो साल की पूरी मेहनत लगी हुई थी बच्चे की।
हम्म
जैसे कि सारे पेरेंट्स एक्सपेक्ट करते हैं कि रिज़ल्ट अच्छा आएगा। रिज़ल्ट अच्छा आया, मगर जब हमने रैंक सुनी तो हमें एक आ, अंदर से फीलिंग हुआ कि ये क्या बवाल हुआ है हमारे बच्चे के साथ कि आ, इतने नंबर लाने के बाद तैंतीस हज़ार रैंक, जो कि अगर हम कंपेयर करते हैं पिछले सालों से जो पाँच से छः हज़ार रैंक आनी चाहिए थी, उसको हम डाइजेस्ट कर सकते हैं कि चलिए आठ हज़ार नौ हज़ार रैंक आ गई इस बार।
हम्म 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 हम्म
चलिए पेपर इजी था मान लेते हैं, मगर आप पाँच छः हज़ार रैंक से अगर आप तैंतीस हज़ार रैंक दे रहे हैं तो बड़ा हास्यास्पद सा लगता है कि ये किस तरीके का मतलब एग्ज़ाम हो रहा है जहाँ सड़सठ बच्चे 720 नंबर लेके खड़े हुए हैं, उन्हें एम्स में एडमिशन नहीं ले सकता जिसका 720 नंबर आ रहा है।
हम्म सही बात। हम्म तो हमने अभी तक जितने भी सवाल किए हैं nta को लेकर, इसको लेकर nta का क्या कहना है? एक बार अनुज के पास चलते हैं। क्या अनुज, आपके पास nta के किसी अधिकारी ने अपना कोई बयान दिया?
जी देखिए, हम nta के दफ्तर में पहुँचे हैं। यहाँ पे फर्स्ट फ्लोर पे nta का दफ्तर है जहाँ पर हम गए थे और हमने वहाँ पे अधिकारियों से बात की और उनका वर्जन जानने की कवायद जो है वो एनटी अधिकारियों से की, जहाँ हमें ये बताया गया कि इस बाबत, इस केस के बाबत जिस तरीके से ये पूरा मामला सामने आया है उसको लेकर बाकायदा एक मीटिंग की जा रही है डायरेक्टर जनरल के द्वारा और उस मीटिंग के बाद हमें थोड़ी देर में यहाँ nta की तरफ से बाकायदा हमें उनका वर्जन दिया जाएगा।
हम्म हम्म
यानी साफ तौर पे जिस तरीके से ये पूरा मामला हुआ उसके बाद निश्चित तौर पर nta में इस बाबत जो है इस वक्त।
ठीक है, ठीक है। तो अभी तक nta ने अपनी तरफ से इस पर कोई सफाई नहीं दी है। एक ट्वीट के अलावा कुछ भी नहीं कहा गया है, जिसमें कि वो ट्वीट जिसमें कि ग्रेस मार्किंग की बात की गई थी, ग्रेस मार्किंग का आधार क्या है, इस पे, इस बारे में, इस बारे में, इस, इस बारे में कोई, आ, कोई जवाब, जवाब नहीं दिया गया है। और हम जो बहुत बड़ी संख्या में लोग इस मुहिम से जुड़ रहे हैं हमारी इस मुहिम से, और नीट का ऑपरेशन हैशटैग के साथ लगातार लोग पोस्ट कर रहे हैं, अपनी राय जाहिर कर रहे हैं। तो अगर आपको भी लगता है, अगर आपको भी लगता है कि ये जो नीट के एग्जाम हुए हैं और उसके जो रिजल्ट आए हैं उसमें गड़बड़ी और धांधली हुई है, तो आप भी हैशटैग नीट का ऑपरेशन के साथ अपनी राय व्यक्त करिए, सोशल मीडिया पे हमें टैग करिए, क्योंकि इस मुहिम को आगे बढ़ाना होगा अगर आप चाहते हैं कि nta की जवाबदेही तय हो और लाखों बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ न हो और उनको इंसाफ मिले तो। तो आज हाँ बस आखिर जल्दी से दस सेकंड में।
यहाँ जितने लोग बैठे हैं इनके बच्चों को सीट मिल चुकी है, ये कहीं जाएंगे।
हम्म। हाँ। हाँ।
आज मुझे दस फ़ोन आए होंगे जब आपने मुझे बोला था कि डॉक्टर साहब कुछ ऐसा प्रोग्राम है आप आइए।
हाँ। हाँ।
दस फ़ोन आए होंगे कि आप क्यों सिर फंसा रहे हो।
हाँ।
ये सवाल मेरे बच्चे का नहीं।
हाँ। ये ऐसे हजारों लाखों बच्चों का है कि जिनके, जिन्होंने, जिनकी उम्मीदें बहुत बड़ी थी और जो कि निराश हैं।
जी।
तो।